किसे दिये जा रहे हैं KGF Chapter 2 के Satellite Rights आखिर कितनी है रौकी भाई यश और अधीरा यानिकी संजेदत की KGF Chapter 2 के लिए सालरी कितने में बिके हैं KGF Chapter 2 के Satellite Rights इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लाज तक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवान स्वागत है आपका बॉलीग्राफ स्टूडियो में साउथ स्टार यश की सूपर हिट फिल्म KGF Chapter 1 के मेगा सकसेस के बाद फिल्म का सेकेंड पार्ट यानि KGF Chapter 2 भी जल्द ही बड़े पर्दे पर रिलेस होने वाला है जी हाँ जब से इस बारे में अनाउंस्मेंट हुई है KGF के फैंस तो मानोख खुशी से जूम ही उठे हैं KGF Chapter 2 के रिलीस के लिए साउथ बेस जी चानल्स के साथ कुलाबरेशन किया गया है KGF Chapter 2 के साउथ साटलाइट प्राइज जी कंडर, जी तेलगू, जी तामिल और जी मल्यालम को रिकॉर्ड की मतबद बेचे गए है KGF Chapter 2 जब बनाई जा रही ही उस वक्त किसी ने उमीद नहीं किया था कि इस फिल्म को इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा साथ इसकी साटलाइट प्राइज इतने कड़ोरों में बिकेगी Rocky भाई यानि की यश ने इस फिल्म के लिए 15 करोर रुपे चार्ज किये थे करोर की जगे 30 करोर का चेक दिया गया अब फिल्म के सेकेंड सीक्वल के लिए भी यश डबल चार्ज कर रहे हैं यश के बाद इस फिल्म में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का है तो वो है बॉल वुडब अभिनेता संजेदत का जी हाँ संजेदत सबकाविंग फिल्म में अधीरा का कारक्टर प्ले करने वाले हैं जो की एक नेगटिव कारक्टर होने वाला है और अपने इस किरदार के लिए संजेदत ने करीब 9 करोर रुपे लिए हैं इस फिल्म से काफी सारी उम्मीदे हैं दर्शकों को और साथी मे को भी हम उमीद करते हैं कि जिस तरीके से दर्शकों ने केजिएफ के पहले भाग को प्यार दिया था उससे भी दुगुन्ना प्यार केजिएफ टाप्र टू को भी मिले केजिएफ के पहले भाग को देखने के बाद ओडियंस के मन ने कई तरीके के सवाल हैं सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आखिर KGF पर राज किसका होगा तो दोस्तों इन तमाम सवालों का जवाब आपको upcoming film KGF 2 में मिल जाएगा बस खोड़ा और इंतुजार और करना है film को लेकर audience के बीच इतनी excitement and curiosity है कि शायद इसी वज़े से KGF के chapter 2 के satellite rights को इतने महेंगे तरज पर बेचा गया है आप सभी कितने जादा उतसाहित हैं कि EGF chapter 2 के लिए हमें नीचे कमेंट करके सरूर बताएं दोस्तों एक लड़का था जिसने अपनी मा से वादा किया था कि वो पूरी दुनिया जीत लेगा और बन जाएगा यहां का सबसे अमीर आदमी वो चला, भटगा, गिरा, उठा और बन गया बादशाव जगे का जित जगे को जीतने के लोक सपने सचा दे थे और हम सब जानते हैं उस जगे को, उस लड़के को, उसकी कहानी को जी हां हम बात कर रहे हैं के जीय फिल्म के यश के बारे में यह एकलोती ऐसी मूवी है जिसने हमें ऐसे क्यारेक्टर्स दिये हैं जिनको हमने उनके रोल कर रहे स्टार कास्ट की क्लासिक पुफॉर्मेंस के कारण अपना मान लिया है इस मूवी को मूवी ना मानते हुए वास्तविक सक ही समझ लिया है रॉकी जिसका रोल यश कर रही है वो फिल्म में चाहे एक एक रुपे को अपने नाम करने के लिए तरसा हो लेकिन जब उस रॉकी की यह फिल्म 380s में आई तो उस रॉकी निक करोरों रुपे कमा लिये साथी साथ जनता का प्यार, सम्मान और इज़द भी हासिल कर लिया रॉकी को दुनिया जीतना था, अपनी मा से किया गया वादा पूरा करना था जहां उससे बनना है, दुनिया का सबसे अमीर आदमी तो इसी अधूरे वादे को पूरा करने और बॉक्स ओपस पर रेकॉर्ड ब्रेक करने आ रही है के जी एफटू के जी एफटू को ये ऐसी वैसी फिल्म नहीं होने वाली है, जिसको लोग कह दे कि उची दुकान और फी का पकवान, इस बार ये पकवान सौ करोर से बनाया गया है जी हाँ, अप लोगों ने बिल्कुल ठीक से ना, के जी एफटू को सौ करोर के माकसिमम रकम से बनाया गया है मूवी में इस बार टकर देने के लिए रामिका सेन और अधीरा जो नजर आ रहे हैं इसी दिये मूवी का बजट भी इसी मूवी के जैसे प्रो होने वाला है के जी एफटू की कहानी कुछ अलग सी होने वाली है इस बार गोल्ड माइन्स के दवारों से लेकर मूंबई के पोट्स तक सबको फिल्म में कवर कर लिया जाएगा के जी एफटू का लोकीशन एंड सेट एकस्पेंडीचर अगर वो रफली देखा जाए तो 15 करोर के आसपास आता हुआ दिखाई दे रहा है KGF-2 में जो आक्षिन देखने को मिलेगा वो KGF-1 के मकाबले भी काफी जादा कॉस्प लिवाना जा रहा है KGF-2 के नाम तो एक नया किताब भी दर्ज हो गया है जो कि इस मूवी के म्यूजिक से जुडा है KGF1 का म्यूजिक तो अभी सबको याद ही होगा, जिसने सबका दिल छूलिया था, इसी तरह KGF2 का म्यूजिक जिसे T-Series के लेबल के अंदर बनाया जा रहा है, उसका म्यूजिक प्राइट 75 करोर रुपए में बीच आ गया है, अब आज आते हैं KGF2 के स्टार कास्ट की कमा पर अधीरा जैसे रौकी से KGF उर्सकी कमाई को पानी के लिए कॉमपडिशन दे रहा है, वैसे ही अधीरा और संजय दत यश को मूवी में हाइस्ट पे लेने में भी कॉमपडिशन दे रहे हैं, यश ने KGF2 के लिए 30 करोर रुपए चार्ज किये हैं, उतने ही पैसे संज दत को अधीरा के कैरिक्टर के लिए भी दिये जा रहे हैं, KGF2 में अपनी उंगली पर पॉलिटिक्स को चलाने वाली रवीन अटन अपने नाम 10 करोर रुपए का चेक लिखवा चुकी हैं, श्रीनीदी का पे भी 4 करोर के आसपास माना जा रहा है, KGF2 में स्टार कास्ट क काफी ही महंगी रखी गई है, जिनके डिमांड फिल्मों के मार्केट में भी काफी जादा है, KGF2 एक लडाई नहीं है, एक जंग होगी पैसों और पावर कोनों को चीतने के लिए, दोस्तों मूवी की सिनेमाटोग्राफी भी कोई खेल नहीं है, इस सिनेमाटोग्राफी क पर्फिक्ट बनाने के लिए फिल्मेकर्स ने करोरो रोपे जोंके हैं, तो ये है KGF2 की कुछ इंसाइट स्टोरी, ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म देखने के बाद दर्शकों के रॉंक टिक खरे हो जाएंगे और इस बात की गारेंटी खुद फिल्म के डारेक्टर प्रशा निल ने दी है, आप सभी कितने उत्साहित हैं, KGF चाप्टर 2 के लिए हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, फिलाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही, मुझे आनिया पढ़ना वत्स को दीजिए अजाजत, अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और चानल, आखिर कौन है योगी राज और सान्या, कि सने की कॉस्ट्म डिजाइन और कॉस्ट्म डिजाइन में कैसे दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, नमस्कार दोस्तों एक बार फिर साब सभी का स्वागत है बॉलिराथ स्टूरियो में और मैं हूँ आपके टेक्निकल टीम का भी खर्चा होता है और दोस्तों उसका विसलेशन किया जाता है और यही परदा चलता है कि वक्त बदल रहा है दोस्तों यह टिक्निशन हर फिर में साथ होते हैं जो काफी अच्छे काम के साथ सामने आते हैं और केजिएफ इसका ही एक्जाम्पर है अब टू फिर्म के फर्स लुक से बने रिकॉर्ड के पीचे हाथ होता है और बिहांड़ सीन सूपर हीरोस यज़ियर जो फिर्म को एक गहराइई देते हैं इनी में से दों है फिर्म के कॉस्ट्म डिजाइनर योगी चिराज और दृस्तों सान्या केजिएफ और केजिएफ तू कैसे होते थे इसको सही और रियल लुग देने के लिए योगी और सान्य ने काफी में निभाते हैं क्योंकि यह चुनाती पूर्ण हिस्सा है कि आप उस समय का नुभा प्राप्त करें और जिस समय को आप पड़े पर दिखाने वाले हैं जब के जब की बात आती है तो दोस्तो योगी इन सान्य ने काफी भैतरीन कॉस्ट्यम तयार गी है सान्य ने ये इसके लिए डिजाइन किया है और दोस्तो योगी ने बागी के लिए कॉस्ट्यम को डिजाइन किया है केज एफटू की कॉस्ट्यम के बारे में बोलते हुए योगी ने कहा केज एफटू में इस्त काम कितना काबिल होता है कि देखने लाइक होगा दोस्तों बने रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं बॉलिकराद स्टूडियोज हम फिर हाजर होंगे कुछ नई और चटपरी इंफरमेशन के साथ में हमारी आज की राइटर है मनिशा चैर्ट तो कहा फैंस ने यश को रियल बॉस फैंस ने की मेकर से कौन सी बड़ी मांग कौन सा बड़ा सर्प्राइज मिल सकता है कि यह फैंस को दशेरा पर ऐसे ही तमाम सवालों के जवाबों को जानने के लिए अंत तक जुड़े रहे हमारे साथ इस वीडियो में नमस्कार मेरा नाम है निधी ठाकुर और स्वागत है आपका बॉली ग्रैट स्टूरियोज में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे बड़े सर्प्राइज के बारे में जो जल्दी ही मिल सकता है के जीएफ के फैंस को हमें मिली जानकारी के मताबिक दशेरा पर के जीएफ फैंस टू साल की सबसे एंटिसेपेटड फिल्म है हाला की रिलीस का इंतिजार अभी भी जारी है लेकिन फैंस अपने फेवरेट रॉकिंग स्टार यश भाई को फिर से एक बार बड़े परदे पर देखने के लिए बेताब है की जीएफ चैप्लर टू का क्रेज भी इतना रहा है की सोशल मीडिया हर दिन की जीएफ टू पर हैश्टेग से गुलजार हो रहा है आपको बता दें हाल ही में रॉकिंग स्टार यश को एरपोर्ट पर देखा गया था वहां पर वे कई फैंस के साथ सेलफी लेते हुए और पेपराजी को कोस देते हुए एक अलग या फिल्म फैन विवर्स को अट्रेक्ट किया है लेकिन अब उनकी रियल लाइफ लुक्स भी खूप सुर्खियां बटो रही हैं जिससे पता चलता है की रॉकी भाई रियल लाइफ में भी वही स्टाइल और स्वाग कैरी करते हैं यश के इस लुक को पसंद करने वाले फै फिल्मों में से एक बन जाएगी हाल ही में के जीएफटो की मेकर्स ने अनाॉंसमेंट की कि फिल्म अगले साल 14 एप्रिल को सिनेमा घरों में उतरेगी इंस्टाग्राम पर एक नए पोस्टर शेर करते हुए अक्तर यश ने पोस्ट को कैप्शिन दिया हम 14 एप्रिल 2022 को सिन ला दिया था अब सबके नजर KGF के दूसरे पार्ट पर है बॉलिवुट अभी नेता संजेदत अगले पार्ट में ओपोजिशन का रोल निभाते हुए नजर आएगे जब के KGF चाप्टर टू फिल्म कंणड तमिल तेलगू मलियालम हिंदी में रिलीज होगी फिल्म के रिलीज डेट में अलरेड़ी इतना लेट होने के बावजूद फैन्स के एकसाइटमेंट में कोई भी गरावत नहीं आई है लेकिन ऐसा लगता है कि फैन्स KGF की दूसरी इंस्टॉल्मेंट में KGF के मेकर्स के तरफ से एक बड़े सर्प्राइस की होब कर रहे है हमें मिले मेडिया रिपोर्ट के मताबिक KGF 2 का फॉर्स्ट सिंगल दशैरा तक रिलीज होगा लेकिन इस बात की अभी कोई confirmation नहीं है अब ये देखने वाली बात होगी कि KGF 2 के मेकर्स फैन्स की डिमांड फुल्फिल करते हैं या नहीं ये दो दशैरा पर ही बता लगेगा आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें comment section में जरूर बताएं आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें आके संजय ड़क की खुशी के पीछे क्या है राज और किसका होगा KGF पर पूरा पूरा राज नमस्कार सस्ट्यकाल आदाब अहे दिल से स्वागत आपका वापिस से आपके अपने यूट्यूब चैनल वॉलेपराट स्टूडियो के एक फ्रेश न्यू वीडियो में और मैं हूँ आपकी पुरानी होसर दोस्ट शुती आज हम बात करेंगे Most Thrilling Film of 2019 जुसके ट्रेलर नहीं सभी के रोंग्टे खड़े कर दिये थे कननट बेस्ट इस टॉलेवुड मूवी के हर एक सीन में क्लाइमेक्स और पूरी मूवी में भर भर कर आक्शन च्रिल एज किया गया था ताकि दर्शोकों का ध्यान एक बार के लिए भी इस मूवी से ना हटे तो आप समझी गए होगे कि हम किस मूवी की बात कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों हम बात करें हैं के जीएफ की रौकी भाई के मुंबई का राजा बनने के जुनूर ने उनको के जीएफ तक का सरताज बना दिया था और जैसा कि हम सब ने पहले पार्च में देखा भी था लेकिन पार्ट वन की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि रौकी के खिलाफ प्राइम मिनिस्टर डेथ वारिन जारी करती है और उनकी सरकार इतिहास की पन्नों से भी उसका नामों निशान मिटाने में जी तोड म माताओं ने इस मूवी के चाप्टर टू तयार किया है और इस मूवी के पहले चाप्टर ने कई ऐसी सवाल खड़े किये हैं जिसके जवाब को जानने के लिए दर्शकों का उतसा नहीं थम रहा है चाप्टर वन की स्टार्चिंग में दुबाई के ज्रग स्मगलर इनायत खलील के बारे में बताया गया है जिसकी पहचान किसी को नहीं थी और अनुमान लगाया जा रहा था कि ये रोल शायद संजयदत को मिलेगा लेकिन एक प्रेस कॉंफरेंस के दौरा आन फिल्म डिरेक्टर ने इस बात को साफ किया कि इनायत खलील का रोल किसी ऐसी को दिया जाएगा जो पूरी तरीके से अन्नोन हो ताकि ओर्डियंस उसे एक्सेप्ट करें एक कैरेक्टर के तौर पर चैप्टर टू के टीजर में भी इनायत खलील की कोई जानकारी या जलक नहीं दी गई है टीजर को कन्नड या हिंदी जैसी रीजनल भाशाओं में रिलीज ना करके डायलोग्स के साथ इंग्लिश में रिलीज किया गया है पूरी फिल्म में ये दिखाया जाता है कि अधिर मारा जा चुका है और पूरा समराज्य सूर्य वर्धन के बेटे गरुडा के नाम पर है फिल्म में अधिरा के रोल के लिए चुना गया है संजैदत को जिनोंने इस रोल के साथ पूरी तरह से इंसाफ किया है उनका अधिरा लोगों को काफी पसंद आ रहा है संजैदत ने खुद ये स्टेट्मिन दिया है कि वो इस कारेक्टर से काफी ज्यादा खुश हैं बहुत टाइम बात जाकर उन्हें ऐसा इंटेंस नेगेटिव रोल मिला है संजैदत ने 2019 में आई फिल्म पानी पत में एहमद शा अबदिली का कारेक्टर प्ले किया था मूवी तो फिर फ संद किया गया था दर्शकों की ओर संजैदत काफी टाइम से ऐसे रोल की तलाश में थे और अब केजिएफ टू में उनका विलिन कफ्तार देखने में कितने दुछस होता है वो तो फिल्म रिलीज के बाद ही सामने आएगा गरुडा की मौत के बाद अधरा खलील कहानी में अधर वापिस आते हैं वहीं दूसरी ओर सट्टा में एक नया चैरा सामने आता है एक तरफ जहां केजिएफ के समराजbase को अधरा दावेदार एक के बाद एक बढ़ते जाते हैं वहीं उस समराज को पूरी तरह से खत्म करने पिराक में सरकार में तक्त पलट जारी है व्या अभी तक सिर्फ रॉकी को ही दिखाया गया है तो साफ है कि उसके अलावा किसी और को समराज मिलना तो पॉसिबल नहीं है मगर एंडिंग में प्राइम मिनिस्टर के डेथ वर इंजारी करने से अनुमान लगाया जा सकता है कि के जिएफ को खत्म कर दिया जाएगा क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जहां उससे राक्षस कहती है वहीं अधिरा और खलील की पावर का अंदाजा किसी को नहीं है हो सकता है कि रौकी अधिरोक और दुबाई के ड्रग स्मगलर खलील को मार कर इंटरनाशनल पावर जिएफ के खलनाया के लिए के जिएफ चैप्टर टू का अधिरा किरदार सबसे चैलेंजिंग और टफ पाना जा रहा है क्योंकि इस फिल्म में वो लॉर्जर देने लाइफ किरदार रावकी से लडने के साथ ही तरह तरह के एक्शन करते दिखेंगे जिसमें तलवार बाजी सबसे प्रवुक है के जिएफ चैप्टर वन में जिस तरह से रोकी का फियरलेस किरदार गड़ा गया था और उसने जिस अंदास में गरूडा की हत्या की थी उसके बाद तो लोगों की उमीदे के जिएफ टू में ऐसे विलन देखने की हो गई जो रोकी से टकर ले सके इसी कोशिश के साथ प्रशाम नील ने संजेदत को अधीरा किरदार के लिए चुना और माना जा रहा है कि संजेदत की फैंस की उमीदों पर खड़े उतर सकते हैं अलिवर्ड के असली खलनायक माने जा रहे संजेदत के फिल्मी करियर को उनका अधीरा किरदार अमर कर देगा जब KGF चैप्टर 2 देखने के बाद लोगों की जुबा पर रोकी की चंगे अधीरा नाम घुनजेगा ऐसा कही देखने को मिलता है क्या कि किसी फिल्म में विलन के किरदार को लेकर इतनी उत्सुकता दिखाई गई हो लेकिन KGF चैप्टर 2 यश यानी रोकी से ज़ाद संजेदत यानी अधीरा के किरदार की वज़े से चर्चा में हैं आपको बता दे कि संजेदत ने अपनी फिल्मी करियर में एक से एक बढ़कर हीरो और विलन के किरदार निभाए हैं फिल्मों के साथ ही रियल लाइफ के भी खल लायक माने जाने वाले संजेदत ने 10 साल के फिल्मी करियर में इतने अलग-अलग किरदार निभाए हैं कि शायद ही किसी और एक्टर के इतने अलग-अलग फिल्मी रॉल परदे पर दिखे हो कभी ड्रग्स और एके 47 की वज़े से करियर बरबाद कर चुके संजयदत फिल्म इंडस्ट्री में बाबा के नाम से जाने जाते हैं जिसे दुनिया सलाम करती है अच्छी खासी हाइट, मजबूत कद काठी और डरावनी आखों के साथ ही भारी भर कम आवाज वाले संजयदत आने वाले दिनों में भी समशेर और पृत्वी राज जैसी मल्टी करोण बजट फिल्मों में भी संजयदत विलन की मुवी का निबाते दिखेंगे जिसमें उनका लुक देखने लायक होगा संजयदत की फिल्म तोरबाज अगले महीने नेट्फिक्स पर रिलीस होगी तो आप लोग संजयदत को देखने के लिए कितने उत्सुक हैं और आपके इनकी कौन सी मुवी की जादा परतिक्ष्या है के बाद अपने प्रड़क्शन हाउस को संभालेंगे यश फिल्म सालार को लेकर डिरेक्टर प्रशान नील ने किया कौन सा खुलासा के जिएफ के विलन को मिला गोल्डन वीजा के जिएफ के निर्देशक प्रशान नील इस समय सात्वे आसमान पर है ब्लॉक्बस्टर के जिएफ चैप्टर वन के बाद प्रशान ने दक्षिन फिल्म उद्योग में ए लिस्टर निर्देशकों में जगह बनाई है वर्तमान में प्रसिद्ध निर्देशक अपनी दो मच अवेटट फिल्मों केजिएफ चैप्टर टू में यश संजैदत रवीना टनन और श्रीनिदी शेटी सहित और सालार्मे प्रभास और शूति हसन के साथ व्यस्त है प्रशान वारा अभी निंद दो फिल्मों के हर अपडेट के लिए फान्स की बीच काफी उच्सुकता रहती है यहां तक की फैन्स भी दो हाई वॉल्टेज आक्शन से भरपूर ओपस मेगनम के बीच किसे भी समानता का अनुमान लगा रहे है हाल के अपडेट के अनुसार दोनों फिल्मों में एक ही संगीत निर्देशक है रवीब बसरूर इस बीच इस साल की दो मच अवीटिट फिल्मों में एक और करीबी समानता है के जीएफ वन में श्रीनिदी के चरित्र के साथ साथ इसकी सीक्विल के जीएफ 2 के बारे में फैंस अच्छी तरह से जानते हैं श्रीनिदी केजिएफ चाप्टर 2 में मुख्यम महिला की भूमे का निभाते हुए दिखाई देंगी सभी फैंस का उच्छा बढ़ाने के लिए सालार निर्देशक ने श्रीनिदी को चाप्टर 2 में भी जोनने की योजना बनाई है अगर अफवाओ पर विश्वास किया जाए तो प्रिशानने हाल ही में सालार में एक विशेश गीत के लिए केजिएफ अभिनेतरी श्रीनिदी से संपर्क किया जिसके लिए उन्होंने अपनी सहमती दे दी है गाने के शूटिंग इसी साल के अंत में की जाएगी कयासों के मताबिक श्रीनिदी एक आइटम नंबर में बागी स्टार प्रभास के साथ थिरकती नजर आएंगी कन्नर स्टार यश की बात करें तो केजिएफ चैप्टर वन की रिलीज के बाद अमिनेता सूर्कियों में चागए जिसमें उन्हें एक अखिल भारती अपील के साथ एक स्टार के रूप में पेश किया अब यश जल्दी अपना प्रड़क्शन हाउस लांच करने वाले हैं और उनका अगला अक्टिंग असाइंमेंट उनके होम प्रड़क्शन के लिए होगा अभिनेता के करीबी सूत्र ने बताया के जीएफ और इसके सीक्विल दोनों यश के करीबी दोस्तों द्वारा निर्मित हैं वास्तव में अगली फिल्म जिसे प्रशान नील प्रभास के साथ निर्देशित कर रहे हैं वो भी यश के दोस्तों द्वारा निर्मित की जा रह करता है यह अगली रिलीज के लिए लॉकडाउन खुलने का इंतजार कर रहे हैं पहले ही कोविड चीजों को इस हद तक धीमा कर दे कि के जीएफ 2 योजना के अनुसार 2021 की गर्मियों में रिलीज करने में असमर्थ हो हाला कि इस बात की कोई आधिकारिक पुष्टी नहीं हु के जीएफ की सफलता पर इसके नायक यश ने पहले दिये एक इंटर्व्यू में कहा था के जीएफ की सफलता कंण उध्यों के लिए बहुत माइने रखती है खासकर हमारे बहुत से प्रतिपाशाली तकनीशियनों के लिए जिने वह उचित सम्मान नहीं मिलता जिसके वह हक एक मंच की तलाश में है और के जीएफ ने उन्हें वह स्थान प्रदान किया है यह सफलता हमारी इंडिस्ट्री की सभी अन्यूस्ट पर दिभाओं के लिए बहुत माइने रखती है कुछ वेबसाइटों ने हाल ही में बताय था कि प्रशांद नीलद्वारा निर्देशत अभिनेता प्रभास की आगामी फिल्म सालार शीर्त निर्देशक की सफल फिल्म उग्रम की रीमेक है के जीएफ के डिरेक्टर ने अब अफाव को खारिच कर दिया है और यह सपष्ट कर दिया है कि यह पैन इंडिया फिल्म एक ओरिजनल कहानी है उन्होंने मीडिया से बा माने पर होने की संभावना है फिल्म में शूतिहसं मुख्य नाइका के रूप में है और बाहुबली के साथ उनका पहला सयोग होगा चर्चा यह है कि बोल्वुड स्टार जॉन अब्राहीम सालार में विलन की भूमेका निभा सकते हैं यदि चीजे योजना के अनुसार होत सयोग अरब एमिरेट्स UAE का गोल्डन वीजा मिल गया है संजय ने बूधवार को ये खबर सोशल मीडिया के जरिये साजा की उन्होंने वीजा के लिए वहां के अधिकारियों का शुक्री आदा किया वहीं संजय की बेटी तृशला दत्त ने भी संजय की तस्वीरों पर प मारी के साथ जो दुबई में जनरल डिरेक्टर एड ओफ रिजिडेंसी और फॉरेंट अफेस के डिरेक्टर जनरल है संजय ने तस्वीरों के साथ लिखा मेजर जनरल मुहमद अलमारी का मौजूदकी में यूए का गोल्डन वीजा पाकर सम्मानत महसूस कर रहा हूं इस सम अफतार है रोकी भाई को एक नए अफतार में देखने के लिए हमें अपनी राइ कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना नहानी पर अधारित क्या था राजाओ के कमाई का राज भारत में बिजली का क्य का है इतिहास के जिएफ भारत का बहुत ही पुराना इतिहास है इस कॉंसेप्ट पर इसी नाम से कंणर फिल्म भी बनाई जा चुकी है प्रिशांद नीलद्वारा निर्देशित ये फिल्म 2018 में दर्शकों के सामने आई थी इसे खोग पसंद किया गया था और इसने कमाई क कई रिकॉर्ड भी तोड़े थे आईए आज हम इसी वीडियो में आपको असली केजिएफ के बारे में बताते हैं केजिएफ का मतलब कोलार गोल्ड फील्ड है जो भारत की सबसे पुरानी सोने की खान है ये करनाटक के बैंगलूरू शहर से लगबक 80 किलोमीटर दूर पर स समय में ये भारत को सबसे ज्यादा सोना देने वाली जगह भी थी ये वही जगह है जहां पर माइन्स करके पूरा गोल्ड को निकाला जाता था इतिहास कारों के अनुसार यहां से खुदाई करके लगबक 800 टन सोने का उत्पादन किया जा चुका है और ये गोल्ड लगबक 1880 से 2001 के बीच में निकाला गया है इस खदान के बारे में कहा जाता है कि ये भारत की सबसे पुरानी खदानों में से एक है यहां माइन करके गोल्ड को निकाला जाता था एक समय ऐसा था जो इसमें लगबक 10,000 लोग काम किया करते थे लेकिन अब यह जगह वीरान पड़ी ह कहा ये भी जाता है कि जब पहले अंग्रेजों का शासन हुआ करता था तब इसे मिनी इंग्लेंड के नाम से भी जाना जाता था क्यूकि यहां का मौसम इंग्लेंड से मिलता जुलता था अभी भी वहां ठंड ही रहती है KGF दुनिया की सबसे गहरी खदानों में से एक है ये 1980 और 1990 के दशकों में इसकी खदाई धर्ती की सतह से 3 किलो मीटर गहरी की गई थी दक्षन आफ्रिका की कुछी खदान ऐसी है जो इसके ज्यादा गहरी है यहां पर गोल्ड के लिए सबसे पहले शताब्दी में खदाई शुरू की गई थी जो कई दशकों तक चलती रही यह जगह साउथ इंडियन के राजाओं के आई का मुख्य सोर्स बन चुका था सबसे ज़्यादा आई यहीं से होती थी 1864 में ब्रिटिश शासन को इस जगह के बारे में जानकारी हूँ जिसके बाद प्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश खरनन कमपनी जौन टेलर एंड संस को गोल्ड निकालने का कॉंट्राक्ट दे दिया गोल्ड का उत्पादन और जादा बढ़ाने के लिए इसकी जिम्मदारी डोनाल डॉपस्टन को दे दी गई जिसके लिए उन्होंने गोल्ड माइनिंग मशीने लगा दी लेकिन इन मशीनों को चलाने के लिए बिजली की जरूरत थी जिसके लिए हाइट्रो इलेक्रिक प्लांट लगाया हाइट्रो इलेक्रिक प्लांट के द्वारा बिजली के आपुर्थी पूरी की गई जिसके बाद भारत दुनिया का पहला देश बन चुका था जो इस तरह का प्लांट यूस करता था और फिर भारत में भी बिजली का इस्तमाल होने लगा क्या आप जानते हैं कि एशिया में जापान के टोक्यो शहर के बाद बिजली इस्तमाल करने वाला इंडिया दूसरा देश बन चुका था और अब इस प्लांट को कावेरी हाइड्रो इलेक्टिक प्लांट के नाम से भी जाना जाता है अब आपको बता दे कि इसी कहानी पर प्रशान नील की 2018 वाली फिल्म थी ये कंणर सिनिमा की अब तक की सबसे महेंगी फिल्म है वहीं कमाई के मामले में भी ये कंणर की सबसे बड़ी हिट है अब इस फिल्म का दूसरा भाग रिलीस के लिए तयार है गौर तलब है कि अब फिल्म का एक सीक्विल भी रिलीस के लिए तयार है प्रशान नील के द्वारा लिखी और उनके निर्देशन में बनी इस फिल्म में यश और श्रीन निदी शटी मुख्य किरदारों में होंगे जबकि बॉलिवूट के कल दिगज भी इसके दूसरे भाग में जुणने वाले हैं इन में रवीना टंदन, संजैदत और प्रकाश राग जैसे नाम शामिल है आपको बता दे कि अच्छुत कुमार ने फिल्म के पहले भाग में गुरू पानियन का किरदार निभाया था जैसे वो कैसे होगी यश की एंट्री फिल्म में आखे कौन से मश्हूर स्टार्स देखने मिलेंगी हमें इस फिल्म में बॉलीक्राग स्टूडियोस में आप सभी दशकों का तहे दिल से स्वाधत है रॉकिंग स्टार यश अपनी अपकमिंग फिल्म के जीएफ चैप्टर 2 को लेकर इन दिनों काफी सूर्खियों में है फिल्म का टीजर रिलीज हो चुका है जो फैंस को काफी पसंद आया था वहीं अब फैंस फिल्म की रिलीज को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं फिल्म के निर्मात अपने टीजर की सफलता का जश्न बना रहे हैं टीजर को अब तक 140 मिलियन व्यूज से अधिक बार देखा जा चुका है बता दे फिल्म के टीजर को यश और रॉकी भाई के जनम दिन पर रिलीज किया गया था हाला कि टीजर का सीन जो फैंस को सबसे ज्यादा पसंद आया वो यश का एंट्री सीक्वेंस था जहां वो आट्र मॉबाइल की एक लाइन को उड़ाते हुए आग की लप्टों के बीच एंट्री करते हैं यह द्रिश्य अमिताब बच्षन की अगनी पट की प्रतिष्टित द्रिश्य से बहुत मेलता जुलता है केजी एफ चाप्टर वन में भी यश आंगरी यंग मैन और माफिया किंग के लुक में नजर आ रहे हैं जो भारतिय सिनमा के सुनेरे दौर के प्रतिष्टित किरदा और अगले सीक्वल में भी यश अपनी पावर और जोश के साथ अपने दुश्मनों का सामना करते हुए दिखाई देंगे केजिएफ चैप्टर टू में रॉकिंग स्टार यश संजैदर श्रीनिदी शेटी रवीना टंडन प्रकाश राज मालविका विनाश अच्छी उत्कमार इत्यादी कलाकार नजर आएंगे यह एक वहुभाशी वेंचर है जोसे कन नट तमिल तेलगू मल्यालम और हिंदी में रिलीज किया जाएगा अकसर आक्टर्स की एंट्री का दर्शकों में अलगी क्रेज रहता है और कुछ एंट्री इस तो ऐसी होती है कि वह दर्शकों को खूब पसंद आती है और वह बार हिट फिल्म या पर किसी दूसरे लांगविज की फिल्म से प्रेड़ना ली जाती है अब कहा जा रहा है कि इस फिल्म में यश की एंट्री लोगों को अगनीपत के अमिताग की याद दिलाएगी और यह जानकर सभी दर्शक उत्सुख हो चुके हैं क्योंकि एक तो देते हैं दूसरा कई बार तो लोग बस हीरो की एंट्री से वक्त उसकी परस्नालिटी की वज़ा से हीरो को पसंद आजाता है तो क्या लगता है आपको क्या अगनीपत जैसी एंट्री से होगा इस फिल्म को फाइदा हमें अपनी राय कॉमें इस सेक्शन में बताएं और अ कैसा होगा संजय का फिल्म में किरदार क्या कुछ देखने को मिलेगा केजी एफ चाप्टर टू में बॉलिक रेट स्टूडियोज में आप सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत है साउथ के सूपरस्टार यश संजय दथ और रवीना तनन स्टारर केजी एफ चाप्टर है टीजर से पहले संजय दथ ने केजी एफ चाप्टर टू से जुड़ा अधीरा का अपना एक लूप भी साजा किया था जिसमें वे हाथों में तलवार पकड़े हुए नजर आ रहे हैं संजय दथ द्वारा शेयर की गए इस जलक पर फैंस के भी खूब कमेंट आ रहे हैं इन्हें देख कर कहा जा सकता है कि केजी एफ चाप्टर टू का वे बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं संजर दथ ने केजी एफ चाप्टर टू में अपने किरदार अधीरा के बारे में बात करते हुए कहा अधीरा मेरे द्वारा निभाया गया अब तक का सबसे क्रेजी ये वाइकिंग से फ्रेरिक, निडर, शक्तिशाली और निर्मम हैं। अधीरा बनने के लिए बहुत सारी शारिरिक तयारे की आवशक्ता थी। लुक अपनाने के लिए मेकप में लगभग देड़ घंटे का वक्त लगता था। और साथ ही किरदार में धनने के लिए मांसिक त अधने कहा, फिल्म KGF चाप्टर वन का सीक्वल है। इसलिए वेसब और उससे जादा अरिक उमीद कर सकते हैं। फिल्म में यश और मीरा फेस ओफ है, जो निश्चत रूप से बहुत मज़िदार था। बहुत सारे प्रॉप्स का इस्तमाल किया गया है। और सीक्वेंस को खूपसूरती से कोरियोग्राफ किया गया है। फिल्म में अक्शन भरपूर मात्रा में हैं, इसके अलावा मैं चाहता हूँ कि बिना जादा कुछ कहे, ओडियन्स फिल्म में अक्शन का मजा ले। बता दे कि यश और संजेदर की KGF2 का निर्मान विजय किरंगदूर निर्देशित किया है। फिल्म को एक्सल एंटर्टेन्मेंट, हमबल फिल्म्स और एए फिल्म्स के बैनर तले तयार किया गया है। KGF2 में संजय दत के साथ KGF अभिनेता यश स्क्रीन स्पेस साजा कर रहे हैं। दुगनों सूपरस्टार इस बहु प्रतिक्षत और प्रत्याक्षत फिल्म के लिए पहली बार सहयोग कर रहे हैं। सूत्र ने कहा ऐसा नहीं लगता कि संजु बाबा और यश पहली बार एक साथ शूटिंग कर रहे हैं। जैसे जैसे KGF2 की शूटिंग आगे बढ़ी वे एक दूसरे के साथ अधिक सहज हो गए। और अकसर शूटिंग के साथ साथ अपने समय का आनंद लेते हुए कुछ जीवन के अनुभव को साजा करते हुए देखे गए। क्या संजय और यश की ओन स्क्रीन जोड़ी आएगी दर्शकों को पसंद। कमेंट कर हमें अपनी राइब बताए। और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर और हमारे चैनल बॉलिग्राज स्टूडियोज को सब्स्राइब करना ना गूल। चैप्चर 3 का विलन हो चुका है फाइनल क्या के जीएफ की तरह ही के जीएफ चैप्टर 2 के लास में दिखेगी विलन की जलक क्या होने वाली है इस फिल्म की खास बाते। हेलो फ्रेंड साब देखे बॉलिग्राज स्टूडियोज में सोनी कजार। 2019 में के जीएफ की सकसेस के बाद अब के जीएफ चैप्टर 2 का रिलीस होना दर्शकों के लिए किसी प्योहार से कम नहीं है। उपर से पिछली फिल्म में दिखी इस अपकमिंग फिल्म के जलक और रिलीस्ट पोस्टर और टीयर ने इससे एकसाइंडमेंट को और भी ज्याधा बढ़ा दिया है। सब फिल्म के इंतजार में दिंगिन रहे हैं। इस excitement का एक reason ये भी है कि क्या KGF Chapter 2 के बाद भी Rocky का ये swag हम एक फिल्म के तीसरे पार्ट में भी देखने को मिलेगा क्या KGF Chapter 3 बनेगी तो अगर आप भी इनक्यूरियस जन्तों में से एक है तो आज हम आपके लिए एक बड़ी खबर ले गया हैं जो कि सीधा सीधा आपको KGF Chapter 3 की खबर तक ले जाता है इसे जानने के लिए आप वीडियो आखरे तक देखिएगा और शेयर कीजेगा पूल सकता है कि KGF Chapter 2 में भी हमें आने वाली फिल्म का विलन दिख जाया है जैसे कि पहले दिखाता जी हा लगता है मेकरस तो सफियाश संजेदाद रविना टंडर और श्री निधी के लिए जनता के excitement कम लग रही थी जो अब इस लिस्ट में उन्होंने एक और धमाकेदार नाम जोड़ दिया वो भी कोई और नहीं वलकि सूपर विलन प्रकाश राज का नहीं पहचाना cheating करता है तूँ cheating जी हाँ सिंगहम के विलन प्रकाश राज ये इंडस्ट्री के ऐसे विलन है जो हसते हसाते हीरोस के बैंड बजा देते हैं मासूमों की जान लेते हैं और इनकी आक्टिंग और हुमर के कारण इससे नफरत भी नहीं होती फिल्म से इनका जुनना कोई expectation नहीं है प्रकाश राज नहीं इसे बात की गोशना की थी कि वो यश स्टारर के जीएफ के sequel में होने बाले है इसके बात प्रकाश राज ने फिल्म के डिरेकर प्रशान नील के साथ फिल्म के सेट से अपनी तस्वीर भी शेर कर डाली इस तस्वीर पर डिरेकर ने comment किया आप को स्वागत है प्रकाश राज सर फाइनली हमने केजिएप चैप्टर टू की शूटिंग दोबारा शुरू कर लिए आप सभी को इसे फिल्म को इतना प्यार दीजिए और फिर से इसे सूबर हिट बिनाईए अब जाहिर है अरहीरा के होते हुए फिल्म को किसी और विलन की क्या ज़रत इसलि बिलन प्रकाश से सामना होगा तो अन्जाम कैसा होगा अब इस अन्जाम के बारे में तो हमें नहीं पता पर एक्साइचमेंट के बारे में तो पता है तो हमें कमेंट करके बताईए कि आप प्रकाश राज के एंट्री से आप खुश है के जिए चाप्टर स्प्री में KGF Chapter 2 कब आ रही है ये बात सभी को खाय जा रही है इस कहानी में आगे क्या होगा कैसे करेंगे इसका अंत या फिर इसका और एक बात आने वाला है ऐसी न जाने कितने सवाल आपको खाय जा रहे होंगे लेकिन दोस्तों मैं आ गई हूँ आपके इन सभी सवालों का जवाब द बाताती हूँ दोस्तों इस फिल्में यश की प्रिशन सा तो पहले पात से ही हो रही है लेकिन इस लिस्ट में एक और नाम अब आड होने वाला है वह संझय दत का जी हाँ दोस्तों इस चैप्टर में संजय दत इसमें विलन की भूमिका करने वाले है टीजर में इनका आई गए विलन सूर्यवर्धन के भाई है इसमें रमेश इंद्र ने सूर्यवर्धन की भूमी का पहले पार्ट में निभाई थी और इनके लड़के गरुडा की भूमी का राम अलियास रामचंडर राजु ने की थी आपको बता दू राम यश के बोडिगार थे और इन्हें ये रोल ओफर कर दिया गया था दोस्तो किस्मत हो तो ऐसी बोडिगार से सीधा केजे अफ जैसे बड़े पिक्चर में विलन का रोल क्या बात है तीजर में रविना टंडन को भी दिखाया गया है वो इक पॉलिटिशन की भूमिका कर रही है केजे अफ टू ये कंड़े फि ले के साथ किया जाता है क्योंकि दोनों ही स्टोरीज ने लोगों के होश उडा दिये थे इनमें उन घसे पिटी मूवी से कुछ हट कर और अलग हमें दिखाया गया था और केजेव के गाने और बैगरांड मूजिक की उतनी ही तारीफ की जाती है जतनी उसके वीएफेक्स क करते हैं इसके डिरेक्टर प्रशांत नील थे जिन्होंने इसे बड़े परदे पर लाने की सोच रुखी थी मान गये इनको वो घिसे पिटी लव स्टोरीज तो कोई भी कर सकता है लेकिन जब कोई अपनी कमफर्ट जोन से बाहर निकल कर रिस्क लेने के बारे में सोचते है वही लोग इतिहास रचते हैं दोस्तों जैसे के इस फिल्म ने रचा क्या बड़े-बड़े रिकॉर्ड्स ब्रेक किया इस फिल्म ने और कंडर इंडस्ट्री का नाम उचा कर दिया इस फिल्म में पॉलिटिक्स, गैंग्स्टर, गरीबी, मा का प्यार ऐसे विशेश मुद वाइकिंग्स संजय को अधीरा बनने में कितना समय लगता था क्या अधीरा बन पाएगा आज का वाइकिंग्स साउथ सूपरस्टार यश की फिल्म के जी फचाप्टर टू इसी साल रिलीस होगी उससे पहले यारी आट जन्वरी को फिल्म का टीजर रिलीस किया गया था ज पूट के खलनायक संजय दत और रवीना टंदन भी नजर आएंगे फिल्म रिलीस होने का लोगों को भी सबरी से इंतजार है उससे पहले यश ने अपने फैंस के साथ उनकी किरदार को लेकर कुछ दिल्चस्प बाते शेयर की है यश ने कहा फिल्म के लिए टीम ने वास्त पर बनाया गया है चाप्टर वन की सफलता ने हमें बहतर करने के लिए मोटिवेट किया है और हम अपने फैंस को खुश करने और उनका मनरंजन करने की उम्मीद करते हैं के जीएफ चाप्टर टू में अपनी भूमिका पर यश ने कहा चाप्टर वन रॉकी उनके व्यक्ति विजय किरन गंडूर ने किया है और फिल्म प्रशांत नील द्वारा निरदेशित है अगर के जीएफ टू के मोस्ट अवेटेट किरदार की बात करें तो वो कोई और नहीं बलकि खुश संजय दत हैं लोग अपकी बार फिल्म में यश को नहीं बलकि संजय को देखने के ल निडर, शक्तिशाली और निर्मम है अधीरा बनने के लिए बहुत सारी शारिरिक तयारी की आवशकता थी लोग अपनाने के लिए मेकप में लगबग डेड़ घंटे का वक्त लगता था और साथ ही किरदार में ढलने के लिए मानसिक तौर पर भी बहुत सी तयारी करनी करनी की खबर सुनकर लोग काँ पुड़ते थे वो लोग ऐसे लोग थे जिन्होंने हमेशा लूट मार किया करते थे उनकी इतिहास में एक डाकू के रूप में जाना जाता था वाइकिंग आठवी से लेकर ग्यारवी सदी इसवी में सुदुर उत्तरी यूरोप के कि सवी सब्साइब लुक जाते थे इसकी बहुत जबवा करते थे जंगली लोगों की तरह लोगों का नहीं देखा था यूरो ने कई मूओी बन गई है शक्ति के आधार पर थाउर, लोकी इनी वाइकिंग में आते है तो हम सब लखी है कि हमने वाइकिंग देखें हैं जिने वाइकिंग वाइकिंग वारियर कहा जाता है अब एक ऐसा ही और वाइकिंग हमें फिल्म KGF 2 में देखने को मिल रहा है अम देखना यह है कि कौन सा वाइकिंग दर खौफ के नए रेकॉर्ड बनाता है आपको क्या लगता है कौन होगा जादा खतरनाक हमें कॉमें जरूर बताइए दोस्तों आज तक हमें कई अंडर वर्ल्ड के भाई मिले लेकिन इन सब में से एक अलग नशा चड़ा दिया था इस फिल्म नहीं यश के फिल्मी करियर में चार चान लगा दिये थे अब रॉक की भाई सर्फ इंडिया में ही नहीं बलकि वर्ल में पेमिस हो गए है इनके से रेकॉर्ड ब्रिकिंग फिल्म के बारे में मज़दार चीज़े जाने के लेकिन दोस्तों आया जानते हैं कुछ ऐसी चीज़े जिन्होंने इसे ब्लॉक बिस्टर बनाया है इस फिल्म का जो लास्ट शॉट था उसमें हजार लोगों को एक शूट में लिया गया था दोस्तों ये इंडिया में ही नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी रिलीज हुई थी और ऐसा करने वाली ये पहली करनाड़ मूवी थी इस फिल्म के हिंदी राइट सतर करोड के लिए बेच गए थे दोस्तों लेकिन जितनी बड़ी फिल्म उतनी ही कठीन चुनौतिया आती है इस फिल्म का सेट दो बार बारिश के वज़े से गिर गया था लेकिन उसके बाव दुगने से ज्यादा प्राफिट दिया और उन्हें प्रसिद्धी मिली वो अलग दोस्तों इन्होंने और एक रिस्की कदम उठाया था और वो था इसे दो पार्च में बनाने का रिस्क ये थी के स्टोरी को तनी दिल्च्वस तरीके से दिखाना क्योंकि अगर पहला ही पा लाइफ इंसिडेंट्स पर अधारित है दोस्तों इसका स्क्रीन प्ले और सिनमेटोग्राफी लाजवाब है इसलिए क्योंकि इसे हॉलिवुड के स्पेशल कैमरास पे शूट किया गया है इस फिल्म के सेकंड हाफ में जो डस्टी लुक दिखाया गया था उसके लिए उन् जान की बाजी लगाई है जस्बा हो तो ऐसा अब इसका दूसरा पार्ट क्या मज़दार पहलू लेकर आता है इसका सभी बेसबरी से इंतजार कर रहे है आपको इस बारे में क्या लगता है दोस्तों हम नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना और साथ ही साथ वीडियो ऐसे ही मज़दार वीडियो कौन है सैंडल वूद सूपरस्टार यश कैसे हुई उनके करियर की शिरुवात एक बस ट्राइवर के बेटे कैसे बने लाखो दिलों की जान और आक्टिंग के अलावा क्या पसंद है उन्हें तो नमस्कार दोस्तों मैं हुश्ट्रिया अरोरा आपकी आँच की होस्ट आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पॉली क्रैस्ट यूडियो में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो के रॉकी भाई उफ रॉकिंग स्टार यश आज भारत के चहीते स्टार्स में शामिल है जिन्हें साउट से लेकर कहीं बाते बताते हैं 8 जैनवरी 1986 को करनाटक में जन्मे यश का असली नाम नवीन कुमार गोड़ा है उनके पिता अरुन कुमार एक बस ट्राइवर का काम करते थे यश हमेशा से ही एक सूपर स्टार बनना चाहते थे इसलिए अपना घर छोड़ वो बैंगलॉर आ गए जह पहले ऐसे करनट स्टार है जिनके नाम 200 करोर से ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है और वह केजी एफी है राजनीती में भी वह काफी आक्टिव है और उन्होंने बीजेपी के लिए 2018 के लिए कैंपेइनिंग भी किया था या शेक पार फिर दर्शकों पर अपना जादू बिखेरने के लिए तैयार है गौरतलब है कि ये फिल्म पहले साल 2020 में ही रिलीज होनी थी जो लॉकडाउन की वज़े से नहीं हो पाई अगर सब कुछ सही रहा तो फिल्म 16 जुलाई 2021 को रिलीज होगी अब ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि क्या फिल्म अच्छा रि आज की स्क्रिप्ट नाइटर है रिचा गर्ग बहुत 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 शुक्री आप सब का अखिर केजी एफ और बाहु बली बॉलिवुड में इतनी जादा हेट फिल्म फ्रेंचाइज कैसे बन गई साउथ इंडास्ट्री में भी ये दोनों फिल्म कैसे स्टांडाउट करती है मेजरली हम सब इन्इन सिनिमा की बात करते हैं तो सबके ख्याल में सिर्फ बॉलिवुड ही आया करता है लेकिन पिछले किस समय में हमने रीजनल सिनिमा और खासकर साउथ इंडिन सिनिमा से इतनी कमाल की फिल्म्स देखने को मिली है कि ये बॉलिवुड का रंग कहीं न कहीं फीका पड़ता हुआ दिख रहा है 90's और 2000's में जहां बॉलिवुड purely डॉमिनेट कर रहा था उस समय साउथ इंडिन सिनिमा को gravity defining action और too much dramatic story के लिए mock किया जाता था लेकिन cut to present times, table half turned, अब हमें साउथ से story as well as action world class level का दिख रहा है तो महीं बॉलिवुड इनी story को remake करके quick profit बटोरने में लगा हुआ है तो आखिर दोस्तों किन दो फिर्म्स ने बॉलिवुड और हिंदी बेल्ट में साउथ इंडास्टी का सिक्का पूरी तरह जमाने में मदद की इसके बारे में बताते हैं आपको बस थोड़ी ही देर में लेकिन उससे पहले आप बॉलिग्राफ स्टूरियोस को जल्द से सबस्क्राइब कीजिए और जल्दी अपने होस्त यानिकी मेरे साथ और मेरा नाम है उनुश का त्यागी के साथ जड़ जाएए साथ अनास्ट्री की दो पाथ ब्रेकिंग फिर्म्स जिन्होंने ना केवल हिंदी बेल्ट में बल्कि आल ओवर वर्ल्ड भी साथ हिंगन सिनिमा का पर्चम लहराया है वो रही है बाहु बली और केजियव दोनों फिर्म्स ने बावजूद लिमिटेड रिज और रिसोर्स के पूरी दुनिया में अपने काम की एक अलगी पैचान छोड़ दी है और खासकर हिंदी ओर्डिन्स में अपने लिए एक क्रेजी फैंडॉम भी तयार कर लिया है नकेवल फिल्म्स बलकि इन में लीड करने वाले सूपर स्टार्स भी हिंदी बेल्ट में काफी ज़्यादा पॉपिलर हो गए है और धीरे धीरे बॉलिवड स्टार्स का फैंडॉम इस तरफ शिफ्ट होता हुआ देख रहा है लेकिन क्यों सेफ ये दोनों मूवी ही बॉलिवड में मासिफ सकसेस पाप आएं जब की साउथ की कई फिल्म साय दिन यहां रिलीज होती रहती है अब दोस्तों इसका जवाब हम कई सारे फाक्टस को इलाबरेट करके देना जाहेंगे सबसे पहले तो फिल्म की माइंड ब्लोइंग स्टोरी ही रही इस मामले में तो साउथ पहले से ही डॉमिनेट करता आया है लेकिन इन केजी एफ और बाहु बली की स्टोरी काफी डीटेल, लेट आस विलाज इंस्पिरेशनल रही दोरों फिल्म मेकर्स ने एक लार्ज देन लाइफ सागा को री प्रेजन करने की ठानी जो कि इंडियन फिल्म्स में एक गेम चेंजर बनने का मद्दे रखे लेकिन सिफ ग्रेट स्टोरी होने से काम नहीं चलता इन्होंने आप्ट कास्टिंग और फ्रेंचाइज फॉर्मूला अपना के तुझ जैसे कमाल ही कर दिया फिल्म के क्रूशल आसपेक्स को दूसरे पार्ट के लिए बिल प्लान तरीके से डिले करना इन फिल्म्स के लिए लाजवाब काम कर गया और इन्वार्व डाक्टर्स ने भी फिल्म्स में अपना 200% देके हर एक सीन के साथ फुली जस्टिफाई भी किया है ये फिल्म्स आउडियन्स के लिए एक वीजूल डिलाइट रही जिसमें आक्शन एमोशन ड्रामा के पॉफिक्ट बलान के साथ ही कुछ अमेजिन वीजूल्स देखने को मिले इन फिल्म्स में ही वी एफेक्स और स्पेशल एफेक्स में इने मुवीज का स्टार्ड और भी हाई करने का काम किया लास्टली इन फिल्म्स में स्टार पावर से ज़्यादा स्टोरी लाइन पे ज़्यादा ध्यान दिया गया जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है एक इफेक्टिव स्टोरी टेलिंग में वैसे तो पहले भी साउट सूपर स्टार्स जैसे रशनी कान और कमल हसंद बॉलिवन ओर्डियंस को अपने फिल्म्स के त्रू प्लीज करने के एटेंप्स करते रहे हैं लेकिन कोई भी इतने सक्सेस्फुल नहीं हो पाया जितने प्रभास और यश्वे सो बॉटम लाइन यही है कि फर्स फोकस ऑन गुड स्टोरी स्टार्डम विल आटोमेटिकली फॉलो यू और दोस्तो अन दे टॉप अफ दाट इन दोनों फिल्म्स ने इनोवेटिव प्रमोशनल स्टार्टेजीस अपना के अपना प्रडेक्ट को हरे कोने में बखुवे पहुचाने का फाइनल काम भी अच्छे से किया और दोस्तों इनी सब फाक्टर से केजिएफ और बाहुबली फिल्म्स साउथ सिनिमा आज विल अस बॉलिवड में भी स्टैंड आउट करती हैं फुलाल वीडियो में बस इतना ही जाते जाते वीडियो को लाइक और शेयर करना मद्दी जो की हमारा कमजोर एस्पेक्ट माना जाता था इसमें भी हमने फिनॉमेनल ग्रोथ दिखाई है पर इंस्टिंस बाहुबली फुष्ट्री या फिर केजिएफ को ही ले लो इन फिल्म्स ने ये प्रूफ कर दिया है कि बॉस हम किसी से कम नहीं इसी की तर्ज पे आज हम बात करने जा रहे हैं और सम मूवी के जिएफ के ऐसे अक्सपेक्ट के बारे में जिसकी जरूरत तो काफी मिनिमल रही बट फिल्म को एक ओवर दॉप एक्सपेरिंस बनाने में इसका भी काफी बड़ा हाथ है हम बात कर रहे हैं CGI और स्पेशल इफेक्ट की तो बने रहे हैं बॉले राट स्टूडियो के साथ और मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शूटी वैसे तो KGF ने फिल्म को मोस्ट रियलिस्टिक रखने के लिए मैक्सिमम रियल शूट लोकेशन को ही तवज्ज़ दी है बड़े बड़े सेट्स खुद बनाए और एस्थेटिक के नाम पे कुछ नाचरल कलर इसको प्रिफर किया पर सिफ एक ग्लिम्स के लिए तो विशा के सेट्स बनाना समझदारी ना होगी टीम ने इस बात को भी नजल अंदास नहीं किया और हैंस कुछ एक इंस्टेंस पे कंप्यूटर जेनरेटेड़ ग्राफिक्स रेस्क्यू में लाए गये फिल्म का बैक्ग्राउंड स्कोर एक क्रूशियल पार्ट रहा और इसी को ध्य में रखते हुए वी एफेक्स सुपरवाइजर ने मल्सिपल ग्रीन स्क्रीन को रिक्वाइड लोकेशन में सेट किया के वी एफेक्स इतना स्ट्रियल रहा कि अध टाइम्स ये इन्विजिबल भी नहीं लगा और खास कर तब जब आपको मेजर ली रियल लोकेशन में शू रवी हेगडे इन्होंने और इनकी टीम ने फिल्म में इवन डस्ट ग्रेंज के मिनेट पार्टिकल्स को भी अपनी रियलिस्टिक वी एफेक्स से शो किया और इनकी मैनत रंग भी लाई जहां केजिया को 2019 में बेस्ट वीज्वल एफेक्स के लिए नैशनल एवाद से भी स मिश्वास जताया और इन रिटर्न इनोंने केजी अपना बेस्ट देके प्रशान के इस ट्रस्ट को सही ठहराया उदय और उनकी टीम केजी अफ चाप्टर 2 के लिए भी जीत और महनत कर चुकी है जिसका रिजर्ज हमें बड़े परदे पे बखू भी देखने में जाएगा चाप्टर 2 के रिलीज टाइम में फिलाल तो काफी डीले होने की संभावना लग रही है और निश्चे थी जब ये फिल्म बड़े परदे पे आगे तो बने बनाए रिकॉर्ड को तार तार करके रख देगी फिल्म के टीजर को डिलीज हुए तीन मेने तो हो ही गए है लेकिन रिकॉर्ड सोड़ने का सिलसिला अभी तक खमा नहीं है टीजर ने व्यूद और लाइक्स के मामले में वर्ल रिकॉर्ड तो बना ही रखा है पर अब इसने मोस्ट कमेंटर टीजर काटेगरी में भी एक न अब गर्दा मचा सकता है तो सोचिए ट्रेलर और पिक्चर दोरों या भी बात ही है मेरे दोस्त फिल्हाल वीडियो में बस इतना ही आप कर दीजे जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर ताकि हम करते रहें अगली वीडियो में मिलने की तयारी तब तक के लिए दीजर मे इस अपकमिंग फिल्म से इन तमांग सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में तो लास्त तक बने रहे हमारे ताथ हेलो एब्रिवान स्वागत है आपका बॉलिग्राथ स्टूडियो से दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं के जी एक शूटिंग लो बिल्कुल ठीक समझा हम बात कर रहे हैं हाइदराबाद की जहां फिल्हाल के जी एक शूटिंग चल रही है बाहुपली के बाद अगर दर्शक किसी पिक्चर के लिए सबसे जादा एक्साइटेड है तो वह है के जी एक टू जी हां इसकी रिलीव का पैंस बेस अबही से इ सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीर है काफी वाइरल जल रही है जिसमें कंणर के सूपर स्टार यश जो की केजी एक तू में नजराने वाले हैं वो शूट करते हुए दिखे जी हां हाइदराबाद के फलक्नुमा पैलस में इसकी शूटिंग चल रही है ताज पैलस में 2020 में लगातार तीन दिन इस गाने की शूटिंग चली थी और ऐसे भी खबरे आ रही है कि इस गाने में नौरा पते ही नजरा सकती है दोस्तों पिक्चर में हमें शायद इस पैलस को रॉकी के महल के तौर पर दिखाया जा सकता है क्योंकि केजी एफ 2 में इस बार रॉकी का क खुंके लगाते हुए नजर आएंगी KGF के लीडिंग फेस यानि यश के साथ KGF के चाप्टर वन में आइटम नंबर जो था उसको परफॉर्म किया था मौनी रॉय ने वलके KGF 2 से उनका पत्ता साफ कर दिया है नौरा पते ही है आज के डेट में अगर फिल्म के लिए काफी excited भी नजर आ रही है KGF 2 से जुड़ी तमाम जानकारी हम आप तक time to time पहुंचाते रहेंगे आप नीचे कमेंट करके जरूर बताए कि आप इस आइटम नंबर के लिए कितने excited हैं तुलहार इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही मुझे आनिया पढ़ना अधिरा के किरदार को कितनी शक्तिया मिलेंगी क्या गबर की पद्वी अधिरा छीनने को तयार है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत है आप सबका बॉली ग्रैड स्टूडियोज में संजदत इस एकुल टू साट साल का मैन चाइल्ड बैट बॉय औफ ब वाइड कलेक्शन 250 करोर्स के पार थी फिर हिंदी में डब होकर रुलीज होने वाली फिल्मों में बाहु बले फ्रेंचाइजे और 2.0 के बाद दी सुरी सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्म बनी इंट्रेस्टिंग बात ये थी कि ये सारे अचीवमेंट्स कहानी के बस एक ही टुकड़े को मिले हैं आधी कहानी तो अभी आनी बाकी है जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाए जाएगी उसका नाम है केजिफ चाप्टर 2 अब बात आती है इस सबसे संजदत के की लेकिन बात आती है जब केजिफ में अधीरा था ही नहीं तो ये कहां से जन्मा बता दें कि केजफ 2 में बाबा में में विलन का किरदार निभाएंगे उनकी कैरेक्टर का नाम होगा अधीरा दत इस से पहले अगनी पत में कांचा चीना जैसा विभत्स किरदार निभा च तो झानते ही है ना अप好了 कि कल दें वीडियो में हमने आपको का था कि वाइकिंग्स जैसा किवदार है और अब हम थेनॉस को कहा से बीच में लियाने तो बता दें कि थेनुस भी उनहीं वाइकिंग्स का हिस्सा है इस पूरी बात की एक बात यह है कि हॉलिवुड के जितने सूपर हीरोज ओव विलेंस में आज तक आपने तागत देखी है ना वो सब एक अकेले अधिरा में ही नज़र आने वाली है तो अब आप खुद सोच सकते हैं कि अधिरा कितना तागत वर होने वाला है जब फिल्म के में विलन का टीजर पोस्टर रिलीज किया गया था उसमें शेर की अंगूठी पेहने सिर्फ दख का हाथ नज़रा रहा था लेकिन उनके बाद्डे पर जो लुक रिवील किया गया उसके साथ बहुत को छुपा कर भी रखा गया है जैसे इस पोस्टर में संजक पर कई सारे टैटूज नज़रा रहे हैं ये इतना डरावना है कि अब तो लगता है जो काम पहले गभर का था अब अधिरा करता नज़रा आएगा हमारा कहने का मतलब है कि बेटा सोजा गभरा जाएगा कि पद्वी अब अधिरा को दे दी जाएगी अब सब की मा कहा लेकिन आजकल के बच्चे इतने होशियार हैं कि उन्हें किसी से डर नहीं लगता बलकि उन्हें ये सब देखना काफी पसंद है यही कारण है अधिरा की रोल को ऐसे पुट्रे किया गया है कि हर वर्ग की लोगों को ये पसंद आए आपको क्या लगता है क्या आजकल के बच्चे इतने रियलिस्टिक कैसे लगते हैं KGF में आक्शन डिरेक्टर कौन थे और इन्होंने आक्शन में कोमेडी एलिमेंट कैसे ब्लेंड किया KGF जैसी ही रियलिस्टिक साउथ बेस्ट आक्शन फिल्म्स रेकमेंडेशन क्या है एक दशक पहले तक साउथ इंडियन सिनमा का आक्शन को काफी मौक किया जाता था इनके ग्राविटी डिफाइंड स्टन्स और अन्रियलिस्टिकली कॉरियोग्राफ्ट स्टन्स ओडियन्स को थ्रिल देने के बजाए कई बार गुदगुदा के चले जाते थे लेकिन पिछले कुछ सालों में इस इंडिस्ट्री ने इस स्पैक में फिनोमेनल ग्रोथ दिखाई है अब ये आक्शन को वेल कॉरियोग्राफ्ट स्टन्स को क्रियेटिव येट बिलीवेबल बनाने में काफी टाइम इन एफ़र्ट लगाते हैं जिसका असर केजिएफ जैसी हाई ओन आक्शन फिल्म में देखने को मिल ही जाता है केजिएफ का स्पेशल आक्शन होलिवुड फिल्म से मैच करता है जहां इसके आक्शन को काफी रो अप्रोच के साथ डिजाइन किया गया है तो आज जानते हैं इस आक्शन में इस रियलिजम ब्लेंड करने वाले माईस्टो का नाम और साथ ही पता करते हैं कैसे इन आक्शन डिरेक्टर ने रियलिस्टिक आक्शन अप्रोच फॉलो की बने रही है अपनी आंकर हस्ती के साथ आप देख रहे हैं बॉलिगराज स्टूडियोज KGF का आक्शन लिटरली चिल्स क्रियेट कर पाने में काम्याब हुआ था जिसे डिजाइन किया था आक्शन मास्टर विक्रम मोर ने फिल्म के आक्शन की ओसमनिस अगर शब्दों में सही सिफिट ना हो तो इसे इसके बेस्ट आक्शन के लिए जो इनने 2019 में नाशनल अवार्ड मिला है वो जरूर सारी कहानी बया कर जाती है KGF के आक्शन को most realistic and at the same time thrilling बनाने के लिए इनकी और डिरेक्टर प्रिशांत की एक simple approach रही कि fight sequence में कोई rhythm नहीं होगी इन्होंने fights में smooth movements को break करने की सोची जहां trolley और Jimmy movements में भी इन्होंने fight में smooth falling को दरकिनार किया Simply इन्होंने real life की raw fight जिसमें मार खाने वाला कहीं भी randomly गिरता है ऐसा ही कुछ real में भी implement किया इन्होंने handheld camera movement से action sequences में काफी हद तक realism और rawness अचीव की On top of it, Vikram ने action जैसे stiff work में भी comedy के elements perfectly bend करने की सोची इन्होंने main character Rocky के mannerism और behavior पे fully focus किया और इसी के nuances को कई सारे scenes में subtle humor create करने के लिए काम मिलाया For instance, pub वाले high on action scene में भी side line properties जैसे chairs, tables, meatballs, plates और forks को scene में काफी funnily incorporate किया गया था Vikram Moore और प्रशान की इसी जगलबंदी ने KGF के action को over the top बनाने में काफी help की तो वही KGF 2 में भी इस duo के magic recreate करने की काफी ज्यादा उम्मीद है As said earlier, not only KGF but Whole South industry ही action के मामले में phenomenal growth कर चुकी है और अगर आप action lover हैं तो definitely in recommendation से आपको एक great watch list मिल जाएगी High Octane action list में पहली ही film प्रशान नीर की debut film उग्रम है जिसका high voltage action drama जरूर आपको अमेज कर देगा फिर बारी आती है 2018 की film Vikram Veda की जो की new air flick है और इसका hard hitting action along with mind blowing story and performance आपको throughout seat की edge पे बनाई रखेगा And finally, action gangster drama Veda Chennai जिसका multi-layered screenplay और realistic action आपको fully entertain कर देगा But please, don't watch its dub version, opt for subtitle version फिलाल के लिए बस इतना ही वीडियो पसेड़ेगा दोस्तों, एक film में जितना ध्यान लोगों का उसकी star cast, उसकी कहानी और उसके dialogues पर होता है उतना ही उनके गानों पे भी होता है कुछ-कुछ film में तो ऐसी होती है कि भले ही उनकी कहानी time pass हो पर उनके गाने box office पर धम्मा कर जाते है और जो film में हमें मज़दार कहानी के साथ-साथ दिल को छूने वाले गाने भी देते है वही film में सभी को याद रहती है नमश्कार दोस्तों मेरा नावते जुल और मैं आप सब का तहदर से वालिग्राद स्टूडियोज में स्वागत करती हूँ दोस्तों साथ के इंडस्ट्री उसके आक्शन और अनोखे अंदास के लिए जानी जाती है उनकी फिल्मों में अलग ही बात होती है और इसी साथ इंडस्ट्री में दो फिल्में ऐसी आई जिन्होंने भारतिय फिल्मों का नक्षा ही बिदर दिया है जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रही हूँ बाहु बली और KGF अन फिल्मों के बारे में इसके डिरेक्टर थे SS राजा मुली और प्रशांत नीर इन दो डिरेक्टर्स ने ये फिल्म बना कर इतिहास रच दिया है इन फिल्मों ने आते ही बॉक्स आफिस पर कबजा कर दिया था दजाने कितने रेकार्स इन फिल्मों ने तोड़े है हर एक के फेवरिट्स लिस्ट में आपको ये फिल्म निसंदेह मिलेंगी ही मिलेंगी लेकिन इन फिल्मों के सूपर हिट होने के पीछे इनके गानों का भी हार उतना ही है दोस्तो KGF ये मूवी बाहुबली की तरह ही सूपर हिट हुई थी इसके गाने क्या लाजवाब थे इस पे गाना मापर भी बनाया गया था वो आज भी लोगों की रिंटोन्स में आपको सुनाई देगा क्या कमाल म्यूजिक बनाया था इसका ऐसा म्यूजिक था कि लोगों के रॉंटे खड़े हो जाते थे ऐसा म्यूजिक जो लोगों के दिलों को छू जाता है इस फिल्म में दमदार म्यूजिक था इमोशनल करने वाला म्यूजिक भी था और इसी के साथ साथ आइटम सॉंग्स भी उतने ही फेमस थे इसके आपको बता दो इस फिल्म को कई लैंग्विज उसमें डब किया गया था और इसी वज़े से उन्हें ये सब गाने भी उस लैंग्विज उसमें करने पड़े थे दोस्तों महनत देख रहे हैं उनकी यूहे इस फिल्म ने सभी रेकॉर्ड्स नहीं तोड़े है इसमें से कुछ गाने जैसे कि सलाम रौकी भाई जो यश के एंट्री पर किया गया था वो लोगों को काफी पसंद आया था इसके दमदार बीट्स आज भी लोगों को उतने ही पसंद आते हैं जितने ये गाने आते हैं दोस्तों आपको बता दो यह गाना गाया था मोहन कृष्णा और संतोष वेंकी ने और इसका कोरस विजर प्रकाश ने दिया है इस फिल्म में जो आइटम नंबर था वो नेहा ककरने का आया था जी हां दोस्तों यह गाना एक क्लब आइटम सॉंग था दोस्तों अब इसका कितना एक्साइटेड हो यह में नीचे काम सेक्शन में ज़रूर बताना और साथ ही साथ वीडियो को कर देजा लाइक हमारे आखर कैसे करेंगे यह तीन हजार लोगे की मदब बॉलिग राद्स शूडियों से आज सभी दर्शकों को तहीदित से स्वाबत हैं फिल्म केजी यह वे रोकी थाई यानी सुपर स्चार यश आज किसी पहचाम के महताज हैं उनके अभिने और स्टायल पर करोडों फैंस तेदा हैं इसके लावा यह अपनी दर्या बिल्ली के लिए भी जाने जाते हैं यह अपने फैंस का खास खाल रखते हैं और सिफ फैंस का ही नहीं अ क्रोना मारी के कारूँ फिल्म इंडस्ट्री के काम बन है ऐसे में वहा काम करने वाले डेली वर्पल्स को आर्थिक तंगे का सामना करना पड़ रहा है इसी को देखते हुए सुपर स्चार यश ने कंडर फिल्म इंडस्ट्री के तीन हजार से अधिक कर्मियों के लिए कैसे पहुँचेगी इस बारे में बताया है यश ने अपने ट्विटर पर पोस आज़ा करते हैं कोई लिखा COVID-19 एक ऐसा अद्रिश्य दुश्मन है जिसने देश के कई लोगों की आजे विका छीन ली मेरी कर्नल फिल्म इंडस्ट्री वोविट के दौरान बुरे वक्त से कुज़ब आई है ऐसे वक्त में मैंने ये तैय किया है कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री के 21 डिपार्टमेंट के 3000 से अधिक कर्मियों को अपने कमाईग हुए रुपे में से 5000 रुपे उनके खाते में सीड़ा बेज़ेंगा मैं जानता हूँ कि ये नुकसान की भटाई नहीं कर पाएगा जो आप लोगों ने इस मुश्किल वक्त में छेला है मगर ये एक आशा की किरन है आशा इस बात की कि हम जल्दी हैतर वक्त देख पाएंगे वर्क फ्रेंट की बात करें तो ये जल्दी फिल्म के जीएट चाप्टर टू में नजर आएंगे इस फिल्म का उनके फैंस वो बेसबरी से इंपजार है फिल्म के निर्देशक प्रशांद वील ने इस बात की पुछना की है कि फिल्म सोला जुलाई को सिनमा गयों में रिलीस होगी एजीएट चाप्टर टू में संजेदत मुखे विलन अधीरा के लोल में दिखाए देंगे फिल्म तिलेगू, तमिल, मल्यालम और हिंडी मुखाशाओं में रिलीस की जाए दे यश की दमदार आक्टिंग से उन्होंने केजीएट के लिए खूब बढ़ाई बतोरी है और अपनी दमदार आक्टिंग से बॉलिवोड फैंस को ही अपना दिवाना बना दिया है इस फिल्म के बाद वे एक साउट आक्टर नहीं बलकि एक लोबल आइकन बन जाने है क्या आपको लगते हैं कि चाप्टर टू में भी यश की आर्टिंग उतनी हिदमदार होगी कमेंट कर हमें राय बता है वीडियो पसंद आए तो से लाइक और शेय करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुर ना भूले किस फिल्म से प्रेरिती प्रशांत की केजिएफ एक कहानी को फिल्म बनाने में किन पर्दे के पीछे के किर्दारों का हाथ होता है केजिएफ में कौन सी टीम देख रही है अक्शन सीन्स का काम नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत है आप सब का बॉली ग्राड स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं साउथ की ऐसी मूवी की जिसने सब को चौका देने वाले रिकॉर्ड बनाए और एक और रिकॉर्ड बनाए के लिए आ रही है केईजिएफ चाप्टर टू हम बात कर रहे हैं केईजिफ चाप्टर टू की लेकिन उससे पहले केजिएफ सीरीज की उन उपलब्दियों की जो उसने हासिल की, बता दें कि Cage of Chapter 1 के सारे डब्ड वर्जिन्स को भारत ने 20 December 2018 में एक साथ रिलीस किया गया था, Cage of Chapter 1 को काफी बड़े लेवल पर शूट किया गया और इस फिल्म के विजूल और ट्रेलर देख कर ये ही लगता है कि ये किसी Hollywood फिल्म से कम नहीं थी, Cage of Chapter 1 फिल्म को लेकर North Side में भी जादा लोग उचसाहिद थे, क्योंकि वो इसके पहले बाहुबली The Beginning और बाहुबली The Conclusion के अंदर साउथ की फिल्म का कमाल देख चुके थे, और वो कितने बड़े लेवल पर अपनी फिल्मों की शूटिंग करते हैं और अपनी फिल्मों में कितनी मेहनत करते हैं वो देख चुके थे, हाला कि बाहुबली की पूरी सीरीज तेलगों में शूट की गई थी और केज फूरी की पूरी के पूरी कंणड भाशा में शूट की गई थी, अब की बार भी केज फ को कंणड में ही बनाया जाएगा, लेकिन हिंदी में भी दब किया जाएगा, लेकिन फिल्म Cage of Chapter 1 से लोगों की उमीद जितनी ज़्यादा थी उससे कहीं ज़्यादा उमीद लोगों को Cage of Chapter 2 से है क्योंकि प्रशांत नील ने फिल्म का एक अलगी लेवल सेट कर दिया है फिल्म को प्रशांत नील द्वारा लिखा और डिरेक्ट किया गया है लेकिन आपको पता है कि लोगों को इनकी मुवी से इतनी ज़्यादा उम्मीदे क्यों है तो बता दें कि इन्होंने इसके पहले 2014 में भी कननट भाषा के एक बहतरीन आक्शन थ्रिलर फिल्म उग्रम को डिरेक्ट किया है लेकिन उस फिल्म को हिंदी में डब नहीं किया गया था ये प्रशांद नील के एस डिरेक्टर पहली फिल्म थी और ये कननट भाषा में उस समय की बहुत बड़ी ब्लॉक बस्टर फिल्म बनी थी केज उफ चाप्टर वन फिल्म के अंदर म्यूजिक डिरेक्टर सिनेमेटोग्राफी और एडिटर के तौर पर प्रशांद नील की पहली फिल्म की टीम यानिकी उग्रम की टीम को ही लिया गया था म्यूजिक में रवी बस्रूर सिनेमेटोग्राफी के लिए भुवन गौड़ा और एडिटर के लिए श्रीकान गौड़ा को ही लिया गया था इस वज़े से फिल्म उग्रम और केजिफ के अंदर सिनेमेटोग्राफी और एडिटिंग में काफ़े कुछ चीजे एक जैसी देखने को मिलती है इसकी सफलता के बाद जब इसे हिंदी में डब किया गया तो इसकी सफलता आसमान पर थी इसके आक्शन्स और कहानी ने लोगों का दिल जीत लिया था और तब ही प्रशान्त नील ने इसका दूसरा पार्ट बनाने का फैसला भी कर लिया था जिसमें आपको बता दे कई एलेमेंट्स जोड़े गए हैं एक दमदार कहानी जो की राजनितिक और सामाजिक दोनों होगी साथ ही इसमें नए क्यारेक्टर्स को साथ लाया जाने वाला है जिसमें अधिरा जो की हॉलिवुड से इंस्पार्ड है और रमी का सेंज जो राजनिति से उठाया गया किरदार है और रॉकी जिसे तो हम पहले भी फिल्म में देख चुके हैं KGF2 में प्रशान्थ की वही टीम इनके साथ भी काम कर रही है जो इनकी पहली फिल्म में इनके साथ थी जी हां क्योंकि वो टीम अच्छे से जाए KGF2 की रुलीस के बारे में हाली में प्रशान्थ नहीं ने क्या कहा KGF2 की शूटिंग लोकेशन्स कौन सी हैं और इसमें कितने वोकर्स इंबॉल रहें KGF2 के क्लाइमक्स सीन रॉकी वर्स अधीरा फाइट किस लोकेशन में शूट हुआ साल की सबसे हाइब दूसर्म KGF2 जो की ओल दो जुलाई के लिए एम की गई थी और अब अनिच्छत काल के लिए टाल दी गई है लेकिन हाल फिलाल में जब कोविट की सेकेंड वेफ थोड़ी डिकलाइन होने लगी को फिल्म के तगड़ी फैंड बेस में फिल्म को अब रिलीज करने की डिमांड उठाई है इसमें डाइरेक्टर प्रशांट निल ने क्या कहा जानते हैं आदि स्वागत है आपका बॉलबराग स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी वोस्ट और दोस्ट शुति और लाई हूं केजी एफ 2 से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग और अंडोन फाक्स का डोज लेकर तो अगर आप भी जानना चाते हैं कि क्या खास है इस वीडियो में उसे ओडियन्स को थिएटर में बुलाना एक सही डिविजन नहीं होगा क्योंकि अभी भी कोविट का खत्रा पूरी तरह से नहीं टला है साथ इनोंने आड़ ओन किया कि वो स्पेर टाइम को केजी एफ 2 को और बी ज्यादा बेटर बनाने में यूटिलाइज कर रहे हैं ताकि आ कहानी को अच्छे से वाया कर देती है और इसी excitement को बढ़ाने के लिए हम लेके आए हैं इंसाइडर डीटेल्स के जीएफ 2 की शूटिंग लोकेशन को लेके फिल्म के सेकेंड चाप्टर का श्री गनेश हुआ था 2019 में हाइदराबाद और ठीक एक साल बाद मार्श 2020 में इसे के बाद ये पहुचें मोस्ट इंपोर्टन लोकेशन कोलार गोल फील्स करनाटका में जहां फिल्म का एक ग्रेट चंक काप्चर किया गया और लास्ली फिर एक बार हाइदराबाद का रूट पकट के फिल्म को राप अप किया गया सेकेंड चाप्टर में फर्स के मुकावले काफी बड़े इरेक्ट किये गए थे और इनमें से माक्सिम्म रहे कोलार गोल फील्स में ही इतने बड़े सेट्स को खड़ा करने पाने में जाहिर है काफी मैन पावर लगनी थी इसलिए मेकर्स ने करीब 1200 वरकर्स को डेली वेज 500 पर हायर किया और तो और इन सभी वरकर्स का ग्रुप लाइफ इंशॉरंस भी करवा के रहने खाने का इंकजामात वहीं पर कर दिया था इस तरह के जी फटू अपने शूट वरकर्स के लिए इतने इंकजाम करने वाली फिर्स्ट करनट फिल्म भी बन गए और बात करें फिल्म के मोस्ट इंपोर्टन सीन रॉकी वर्स अधिया की तो इसे हाइदराबाद के रामोजी फिल्म सिटी में शूट किया गया है और यही फिल्म की मेन हाइलाइट भी बनने वाली है इस डेडली फेस ओफ की शूट लोकेशन कन्फरमेशन को दारेक्टर प्रशांत नील ने अपने सोशल मीडिया काउंट पर शेयर करके की थी तो आज की वीडियो में बस इसे हमें क्या लाइफ लर्निंग लेसन्स मिलते हैं के जी एफ चैप्टर टू से हम क्या एक्सपेक्टेशन्स रख सकते हैं हर एक ग्रेट फिल्म की एक सबसे बड़ी खासियत होती है प्राइमरेली इसमें एंटर्टेन्मेंट फैक्टर होता है और वो भी भर-भर के तो वही बैलन्स आउट करने के लिए छिपे होते हैं कुछ प्रूशियल लाइफ लेसन्स हर एक ग्रेट स्टोरी टेलिंग आर्टिस्ट की ये ट्रेटमार क्वालिटी होती है कि वो मीडियम को इंपाक्फुल स्टोरीज डिस्टेमिनेट करने के लिए उसे करते हैं इन आर्टिस्ट के फिल्मोग्राफी डेफिनेटली एंटर्टेन्मेंट परपस के लिए तो होती ही है लेकिन साथ ही में इन में छुपे होते हैं कुछ सब मिनिमल लाइफ एडवाइस और आज इनही लाइफ लेसंस को हम करेंगे डिसकस विद दे रेफरेंस ओफ प्रसांथ नील्स के जीएफ मूबी मैं हूँ आज की होस्ट रक्षता स्वागत करती हूँ आपका बॉली ग्रेट स्टूडियोज में KGF फ्रेंचाइस इस बड़े ही सटल वे में हमें लाइफ की रियालिटी का कड़वा घूट पिला जाती है इसमें से most important life lessons रहा है रैक्स टू रिचस स्टोरी का KGF के प्रिटागनिस्ट रॉकी एंड इसे निभाने वाले कमाल आर्टिस्ट यश इस रैक्स टू रिचस स्टोरी के जीते जाकते सबूत है जहां रॉकी एक गरीब परिवार से तालुक रखने के बावजुद भी दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने की एस्पिरेशन मन में पाले रखता है तो वहीं यश स्टोरी को रियालिटी में सच करके दिखा गए हैं यश एक मिडल क्लास फैमिली से बिलॉंग करते हैं जिनके पिता एक बस ट्राइवर का काम करते थे लेकिन अपना हार्ड वर्क की बदॉलत आज ये किसी इंट्रोड़क्शन के मोहताज नहीं है एक हाती को मार गिराना हो तो रौकी भाई हाजर यही जीवन का सार भी है कि मां का प्यार का कोई भी रेप्लिकेट नहीं कर सकता रेमेंबर दुनिया में सबसे बड़ी योद्धा मां होती है जब गरुडा के बॉडिगार्ड रौकी को शूट करने आते हैं तो कैसे सभी लेबर्स कॉमन एनिमी के अगेंस उनिफाई हो जाते हैं बस यही सीख सक्सेस का मंत्रा भी है जाहे जितने भी टफ हूँ आप अगर जंग को जीतना है तो लोगों का सपोर्ट ही आपकी सबसे बड़ी ताकत है बेशक केजीएफ चैप्टर टू में भी एंटेन्मेंट की भरी डोस के साथ वैलिवीबल एडवाइस की भी भरमार होने वाली है पर पहले इस सीक्वल से हमारी एक्सपेक्टेशन्स को जरा बया कर लेते हैं फिल्म में सिनमा के सबसे डैडली फेस ओफ रॉकी वसस अधीरा के ताबर तोड होने की उम्मीद है जहां सिर्फ इस एक बैटल के लिए ही मेकर्स ने करीब 6 करोड तक खर्च कर दिये हैं और इलैबरेशन की उम्मीद है जैसे कि अधीरा का फिर्स पार्ट में कोई खास रोल नहीं था इस बार इसे काफी तसल्य से इंट्रोड्यूस और डैवलप कराया जाएगा फर्स पार्ट के एंड में रोकी गोल्ड माइन वर्कर्स के साथ स्टैंड हुआ दिखता है अब देखना ये है कि इस राइटियस मैन की जोर्नी आगे कैसे बढ़ेगी केजिये फ्रेंचाइजिस की बुनियाद ही रोकी का उसकी मां से किया हुआ वादा है कि वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनेगा तो इस मदर हुड रिलेशन की भी थोड़ी बहुत किसे देखने को मिल सकते हैं सबसे मेन कारेक्टर प्रियाम रमीका सेन के नेगेटिव और पॉजिटिव रोल से परदा उठाना काफी इंपोर्टेंट है और आखिर क्यों इसे रोकी को मारने का फर्मान जारी किया कुछ एक एडिशनल कारेक्टर जैसे विजेंद्र इंगाल की नायत खलील और सीबी आइऑ ओफिसर की स्टोरी में इंपोर्टेंस कायम की जाएगी फ़र्स पार्ट ने रोकी के अलावां बॉल माइंड के और भी सेकेंडरी क्यारेक्टर जैसे स्टोरी टैलर शान्ती ब्लाइन वर्कर को डिफाइन कर दिया है सेकेंड पार्ट में इनकी इंपोर्टेंस इलेबरेट होने की उम्मीद भी है And finally, journalist Anand Engaldi कैसे इस hidden story को जानते हैं और क्यों Government of India ने इनकी बुक को बैन और रोकी के खिलाफ डैथ वारंट इशू किया Inflaming questions से आंसर तभी मिल पाएंगे जब KGF का Much Awaited Chapter 2 होगा reveal आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगली इसको और भी जादा इंजजार करना पड़ेगा इस फिल्म का Hello Friends, आप देखने हैं वाली ग्रास ट्यूडियो स्टूडियो स्पैयो सोनी कज्यार इस समें कुछ ऐसी फिल्म में हैं जिनको लेकर काफी समय से इंतजार चल रहा है लेकिन किसी ना किसी कारणवश फिल्म की रिलीज डेट पोस्पोन होती जाती है ऐसे में मोस्ट अवेटेज फिल्म की लिस्ट में नमबर वन पर अगर हम बात करें तो यश की KGF चैप्टर टू है करनट सुपरस्टार की इस फिल्म की पहले चैप्टर ने रिलीज होकर धमा का मचा दिया था और उस वक्त शारू की जीरो रिलीज होई थी और सोचे इतनी भयंकर टकर थी ऐसे में KGF चैप्टर टू आगे निकल गई और सब को हैरान करके रख दिया वहीं आपको बता दें KGF चैप्टर टू की रिलीज डेट की भी अनॉसमेंट हो चुकी थी 16 जुलाई को इसे रिलीज होना था और टीजर और ट्रेलर भी अल्रेडी रिलीज कर दिया गया जिसने तावर तो रिकॉर्स भी तोड़े वहीं अब जो जानकारी सामने आ रही है वो KGF फैंस के लिए थोड़ी सी निराशत जनक है आपको बदा दें कि इस फिर्म को भी अब पोस्पोन की जाने की बात की जा रही है क्योंकि लॉक्डाउन की चलते थीएटर बंद है औ हम आपसे वादा करते हैं कि हम OTT पे नहीं मलकि थीएटर में ही आएंगे हालांकि अब फिर्म कब रिलीज होगी यह तो कहा नहीं चाह सकता कोई भी ऑफीशिल अनांस्में नहीं है लेकिन 16 जुलाई को इसे रिलीज कर पाना बहुत जादा मुश्किल है वहीं जानकारी के म अकसर किसी ना किसी तरह की खबर सामने आती रहती है जो कि फैंस की धरकनों को लगातर बढ़ा देती है हाल ही में पता चला था कि यह फिल्म काफी लंबे होने वाली है और फैंस काफी समय तक इसका मज़ा ले पाएंगे पता चला था कि फिल्म की जो डूरेशन है वो दो पहंटे 22 मिनट की होने वाली है हालां कि इस समय इतनी लंबी कुछ ही फिल्म में देखने को मिल रही है अब सारी शॉट फिल्म में बन रही है वही आपको बदा दे इसके लावा फिल्म की कहानी को लेकर पता चला था कि यह जहां से खत्म हुई थी यानि कि KGF च.प्टर जो है विलन का करदार है लीट करदार है और इसमें यश और संजु बाबा की धमाकेदार फाइटिंग सीक्वेंस होंगे शर्टलेस होंगे इसके लिए बॉडी पर बरावर काम किया है दोनों ने बहुत बहुत जादा महनत की है तो आप देखना होगा कब यह रिलीस हो पा राव रमेश का क्या किरदार होगा केजी एफटू में केजी एफटू की रिलीस डेट पर किसका काला साया मन जा रहा है सूला जुलाई लेकिन कौन से साल की केजी एफटू को लेकर इसका क्या मतलब है नमशकार दोस्तों बॉलेगराद स्टूडियोज में आप सभी का और आज हम बात करने वाले हैं सावत की उस फिल्म की जो तब से ही सूर्खियों में जब से इसका दूसरा पार्ट बनने की बात सामने आई है जी हां हम बात कर रहे हैं टेलीवट की मच अवेटेड फिल्म की लेकिन उससे पहले आपको बता दे कि कोरोना वाइरस महामारी की की वज़से लगतार अपकमिंग फिल्मों की रुलीज डेट में बदला हो रहा है कुरोना वाइरस की वज़से सिनेमा घर बंध है क जिस्का निरमाता अपनी फिल्मों की रिलीज डेट डालने को मचबूर है निर्माताओं को अमीद है कि जल्द देश के हलात सामान ने हो जाएंगे जिसके बाद वो अपनी फिल्म में रिलीज कर पाएंगे साल 2021 की बहु प्रतिक्षित फिल्मों की बात की जाए तो उनमें KGF2 सब से उपर आती है यश संजैदत और अवीना टंडन स्टारर KGF2 का इंतजार दर्शक काफी लंबे समय से कर रहे है बीते दिनों सु इस साल रिलीज करेंगे के में काम करने वाले कलाकार रावर हमेश के जनम दिन के मौके पर मेकर व्क रिवील किया है करने के साथ ही में करने की रीलीज सेभी पढ़ता ऑठा दिया मेकर्स ने बताया है कि वो अपनी फिर्म को 16 जुलाइं के दिन ही बड़े पर रुलीज़ करेंगे लेकिन क्गस tendency ने तारीक के साथ साल का कुम एसाथ कि कारा है कि देश के कई हिस्सों में हालात काफी गंभीर है सरकार कुरोना मामलों को नियंतरित करने की कोशिश कर रही है लेकिन ये जल्द कम होते नहीं दिख रहे हैं लोगों को उमीद है कि अगले कarboo मہîne में हालात पर काबूं पाया जा सकेगा अगर रा और अमेश की किरदार की बात करें तो यह film Max सीन में नजर आएंगे जिन्में यश के साथ दिखाया जाएगद ये लोकिन का राय और श्युनिक पर सामने चाहते हैं और बिना इसके उन्हें KGF2 को देखने में मज़ा नहीं आने वाला है तो आप KGF2 को किस स्क्रीन पर देखना चाहते हैं हमें कॉमेंस में जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा और हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना मन भूलिएगा ताकि जब भी हम आपके पास KGF के लीड एक्टर रोकी भाई का लुक और करेक्टर ट्रेट कैसे शादी के महानायक अमिताब बजजन से इंस्पायर था KGF कैसे ट्राइड एंटेस्टिर एंगरी यंग मैं थीम को पोड्रे करती है फिल्मेकिंग में इंस्परेशन के लिए हमेशा से ही जगा रही है ना जाने कौन सा करेक्टर किसी फिल्मेकर को किस पॉइंट पे इंस्पायर कर जाए वो अपने अगले प्रोजेक्ट में इस इस इस्परेशन से एक अलग ही लेवल का करेक्टर पैदा करते इवन हॉलिवर्ड के टॉप डिरेक्टर क्रिस्टाफर नौलान और मार्टिन स्कुरूज सी ने ये कहा है केनियन फिल्मेकर सत्यजीत Rai Özdaar कрах पैपू चालोजी और पंठर पंचली ने उन्हें फिल्मेकिंग के लिए कपी इंसपायर किया औहीना कहीं हार एक फिल्मिक करेक्टर सेक्रेट्ली किसी परीवयस्लीं करेक्टर और परस्र्सनलेटी से के रख दिया था और अन्थैक्टिक फील के लिए जब इन्हें 70 के कपड़े पहनाए गए तो इस करेक्टर से जरूर आपको 70 और 80 के एंगरी यंग मैं अमिक्ताब बच्चन जी की जलती आई हूँ As we know movie set है 70 के टाइम पे तो डारेक्टर प्रशाम निल सिर्फ लुक्स से ही उस time period की essence क्रियेट करना चाहते थे इसलिए उन्होंने उस समय के सबसे बड़े स्टार बच्चन साब के रेट्रो लुक्स को रेप्लिकेट करने की सोची इसलिए रोके भाई के बाल लंबे रखवाए गए और इन्हे ओल स्टाइल बैल बोटम को पैंट पहनवाया गया सिर्फ लुक्स तक ही नहीं बलकि KGF अपनी स्टोरी फीम को लेके भी 70s हिंदी सिनेमा से मेजर इंस्पिरेशन लेती है जहां हमें similar angry young man based plot दिखने को मिलता है खुद अमिताब बच्चन ने भी कहा है कि KGF एक tried and tested स्टोरी है एक rebellious protagonist जो की larger than life shape में दिखाया गया है और उसका basic काम है लाचार और बे सहारा लोगों की हग के लिए लड़ना और similar ही storyline the most 70s पे सिनेमा की हुआ करती थी but at the same time KGF ने इन मेना plot और character trait तक की inspiration जो की और इसी के बलबूते पे call together different story audience तक पहो जाए and that's what matters the most अगर रोड़ी देखा जाए तो inspiration जो करने का असल मकसद ही यही होता है कि already presented saga को अपने अलग धंग से represent करना और इस मामले में तो KGF फ्रेंचाइजी ने लाजवाब काम किया है आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे एक मेई कैसा होगा रोवीना तदन का फिल्म में किरदार आखिर क्या बताया रोवीना ने फिल्म में अपनी भूमिका के बारे में बॉयगराद स्टूडियोज में आप सभी दशकों का तहे दिल से स्वागत है फिल्म के KGF चाप्टर टू की चर्चा तभी से है जब से इसका फर्स्ट पार्ट चुलीज होकर हिट हुआ था फैंस इसके दूसरे पार्ट का भी सबरी से इंतजार करने लगे हैं निर्देशक प्रशांट नील की इस फिल्म में इस बार बॉलिवुड आक्टर्स रवीना टंडन और संजय दद भी देखने को मिलेंगे हाली में रवीना टंडन ने इस फिल्म में निभाने वाले किरदार पर बात की इसके साथ उन्होंने बताया कि फिल्म के लिए उन्होंने हामी भर दी थी बिना पार्चवन देखे क्योंकि फिल्म की स्क्रिप्ट काफी शांदार थी रवीना कहती है फिल्म की स्टोरी लाइन से मैं काफी इंप्रेस हुई थी टीम से लगतार बाचीत हो रही थी प्रशांत ने मुझे स्क्रिप्ट सुनाई और बिना पार्चवन देखे मैंने फिल्म के लिए हामी बढ़ दी फिर जब मैंने पार्चवन देखा तो मेरा होश उड़ गए मेरे लिए ये न्यू एज सिनिमा अप्रोच था हाला कि ये भी मेरे लिए जरूरी होता है कि पहले पार्च से दूसरे पार्च में स्टोरी लाइन किस तरह दर्शकों को प्रभावित करती है और फिर मेरा रोल काफी दुल्चस्प होने वाला था तो मैं इसके लिए कैसे मना करती है रवीना आगे कहती है कि प्रशांत नील का काम शांदार रहा है मुझे लगता है कि उनका काम ही उन्हें स्पेशल बनाता है क्योंकि आप अंदाजा ही नहीं लगा सकते कि उनके दिमाग में कब क्या आइडिया आ जाए असल दुनिया में वे काफी शांत किस्म के व्यक्ती है मस्ट मस्ट गर्ल के नाम से फेमस आक्टरस रवीना टंदन ने अपने बर्तरे के मौके पर फिल्म केजी फ चाप्टर टू से अपना फर्स्ट लुक शेर किया है अपने जनम दिन पर उन्होंने फैंस के लिए फर्स्ट लुक शेर किया था इस लुक में वो बहुत प्रभिशाली लग रही है रवीना लंबे समय बाद सिल्वर स्क्रीन पर इस फिल्म से जोरदार वापसी करने जा रही है तुन KGF चाप्टर टू में वो रमिका सीन के रोल में दिखाई देगी अपने फर्स्ट लुक को इंस्टरग्राम पर शेयर करते हुए छोटा से संदेश लिखा है रवीना ने लिखा पेश है है हैश्टाग KGF चाप्टर टू से हैश्टाग रमिका से बर्थे दे के शांदार तौफे के लिए KGF की टीन को धन्यवाद फर्स्ट लुक में वे मरून कलर की साड़ी पैने बेंच पर बैठे हुए दिख रही है और उनकी नम आके बता रही है कि वो बहुत भावुक है बेंच पर बैठे हुए रवीना इस लुक में बहुत प्रभाव शाली लग रही है दो इस फिल्म में संजयदद विलेन का लीड रोल करने वाले हैं इस फिल्म में संजयदद की किरदार का नाव मदीरा है और उनकी भूमिकाफ फिल्म में धासु होने वाली है तो क्या लगता है आपको क्या 90 की ये फेमस आक्ट्रिस डाल पाएंगे जों बात करने जा रहे हैं उन सब लोगों की जिनके पैसे इस फिल्म यानी KGF 2 में लगे हैं बता देश कुरोना कार में एक तरफ जहां फिल्म अंडस्ट्री अपनी मूवी रुलीज करने से डर रही है तो भही दूसरी तरफ यश्ट स्टारर KGF चाप्ट टू के जल्वा कायम है भारत की मोस्ट अवेटिड फिल्मों में से KGF चाप्ट टू दुनिया भर के सिनेमा घ करना है कि कंपनी ने पीछेए हैं लग तरह से घंडी राइट युस्समीं टेली राइट से लंट तरम मिल्स साटलाइट राइट इत्यादी शामिल सबसे पहले बात करते हैं नि吃2 यूई कर चुके लेकिन घ्ज एक बार फिर वन कि अन्य रायों क्योंते रिजित š니다 7 eaten मि सब्री सिंफिजार करें पिश्रे बार की तरह रॉकिंग स्टार यश की फिल्म के जीएफ टू के हिंदी राइट स्वरान अक्तर और उतेश चिद्वानी के प्रोडक्शन हाउस एक्स इंडर्टेन्मेंट ने खरीदे हैं जुसके लिए उन्हें 90 करोड से ज्यादा रुपयो इसके साथ ही तमिल राइट्स 60 करोर और साटलाइट राइट्स 120 करोर और तेल्गू राइट्स 80 करोर खरीदे गए तेल्गू राइट्स को प्रत्विराज प्रडक्शन के बवारा खरीदा गया है बताते चले कि प्लिम केज्येफ चाप्टर टू का क्लाइमेक सीन किया है अब यह देखना यकीनन विल्चस्ट होगा कि फिल्म के क्लाइमेक्स को किस तरीके से परदे पर पेश किया जाएगा मेकर्स की माने तो उन्होंने पोस्ट प्रडक्शन पर ज्यादा फोकस किया है क्योंकि फिल्म बीएफेक्स पर ज्यादा निरबर है अब जब अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करें और शेयर भी करें और जाते जाते हमारे यूट्यूब चानल बॉलिग्राइट स्टूडियोज को सब्स्ट्राइब करना ना भूले ताकि हम जब भी आपके पास किसी भी फिल्मी दुनिया से जुड़ी अप्डेट होगा रवीना तंदन का फिल्म में किरदार आखिर क्या बताया रवीना ने फिल्म में अपनी भूमी का के बारे में बॉलिग्रेट स्टूडियोज में आप सबी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत है फिल्म की जीएफ चैप्टर टू की चर्शा तभी से है जब से इसका पार्ट वन रिलीज होकर हिट हुआ था फैंस इसके दूसरे पार्ट का बेसब्री से इंतजाग करने लगे थे निर्देशक प्रशांत नील की इस फिल्म में इस बॉलिवुट आक्टर्स रवीना टंडन और संजेदत भी देखने को मिलेंगे हाल ही में रवीना टंडन ने इस फिल्म में निभाने वाले किरदार पर बात की इसके साथ ही उन्होंने बताया कि फिल्म के लिए उन्होंने हामी भर दी थी बिना पार्ट वन देखे क्योंकि फिल्म की स्क्रिप्ट काफी शानदार थी रवीना कहती हैं फिल्म की स्टोरी लाइन से मैं काफी इंप्रेस होई थी टीम से लगातार बातचित हो रही थी प्रशांत ने मुझे स्क्रिप्ट सुनाई और बिना पार्ट वन देखे मैंने फिल्म के लिए हामी बर दी फिर जब मैंने पार्ट वन देखा तो मेरे तो होश उड़ गए मेरे लिए एक न्यू इट सिनमा अपरोच था हाला कि ये भी मेरे लिए जरूरी होता कि पहले पार्ट से दूसरे पार्ट में स्टोरी लाइन किस तरह दर्शकों को प्रभावित करती है और फिर मेरा ρोल काफ़ी दिल्चस्प होने वाला था तो इसे मैं कैसे मना कर सकती थी रवीना आगे कहती है कि परशांत नील का काम मुझे बहुत ही शांदार लगा मुझे लगता है कि उनका काम ही उन्हें स्पेशल बनाता है क्योंकि आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं कि उनके दिमाग में कब क्या आइडियास आ जाए असल दुनिया में वे काफी शांत किस्म के व्यक्ति हैं मस्त मस्त गर्ल के नाम से फेमस एक्टरस रवीना तंडर ने अपने बद्दे के मौके पर फिल्म कीजीएफ चैप्टर टू से अपना फर्स्ट लुक शेयर किया है अपने जन्मदिन पर उन्होंने फैंस के लिए फर्स्ट लुक शेयर किया था इस लुक में वो बहुत ही प्रभावशाली लग रही है रवीना लंबे समय बाद सिल्वर स्क्रीन पर इस फिल्म से जोरदार वापसी करने जा रही है फिल्म कीजीएफ चैप्टर टू में वे रमीका सेन के रोल में दिखाई देंगी अपने फर्स्ट लुक को इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए छोटा सा संदेश लिखा है रवीना ने लिखा है पेश है है हैश्टेग केजीएफ चैप्टर टू से हैश्टेग रमीका सेन बर्दे के शांदार तौफे के लिए केजीएफ की टीम को धन्यवाद फर्स्ट लुक में वे महरून कलर की साड़ी पहने बैंच पर बैठी हुई दिख रही है और उनकी नम आखे बता रही है कि वे बहुत ही भावुक है बैंच पर बैठी हुई रवीना इस लुक में बहुत ही प्रभावशाली लग रही है इस फिल्म में संजदत विलिन का लीड रोल करने वाले हैं इस फिल्म में संजदत के किर्दार का नाम अधीरा है और उनकी भूमिका फिल्म में धासू होने वाली है क्या लगता है आपको कि क्या 90s की यह फेमस एक्ट्रेस डाल पाएंगी फिल्म में जान कमेंट कर हमें अपनी राय जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें डिरेक्टर प्रसांथ नील की बिगेस्ट ट्रैंड कौन सी है के जी एफ टू में एज डिरेक्टर प्रसांथ नील क्या यूनीक परस्पेक्टिव प्रेजेंट कर सकते है इंडियन फिल्म मेकर्स की न्यू जनरेशन सक्सेस के मामले में काफी बड़ी माइलस्टोन अचीव कर रही है फिर बात चैतन ये तमहाने की कर लो जिनकी दडिस्पाइल मुवी वैनेस फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट स्क्रीन प्ले के लिए जीत आई या फिर लोकेश कनगराज जिनके हाज शायत ब्लॉकबास्टर फिल्म देने का कोई सीक्रेट लग गया है इन ही मारवलस डिरेक्टर ब्रिगेड में एक और ओसम फिल्म मेकर शामिल है जो की अभी है तो सिर्फ टू फिल्म ओल्ड लेकिन इनकी नेक्स्ट डिरेक्टोरियल 2021 की सबसे बड़ी फिल्म बन की उबरने वाली है जी हां हम बात कर रहे हैं केजिएफ डिरेक्टर प्रसांथ नील की इनके विजन से ही केजिएफ जैसे मैसियो प्रोजेक्ट बहत कमाल बन के निकले हैं तो जानते हैं इनकी biggest strength as a film maker जो की ultimately KGF की success में 100% शामिल थी स्वागत है फिल्मी गपशब के one step destination बॉली ग्रेट स्टूडियोस चैनल में मैं हूँ आपकी host और दोस्त रक्षता प्रशान की debut film रही थी उग्रम जो की ना तो किसी superstar को ले के थी और ना ही fancy budget वाली और इसके चलने की भी खुद इन्हें भी कुछ खास उमिद नहीं थी लेकिन फिल्म को मिले जबरदर्स response ने ये बात तो साबित कर दी कि प्रसांत नील is here to shine बस महीं से KGF का कार्मा शामिल हुआ और अब जाके बड़े धूम धड़ाके से KGF 2 पे जाके खत्म होगा जो कि हर एक barrier को तोड़ सभी audience टाइप को suit कर जाए और बस जब एक बार आप इनकी फिल्मोग्राफी देखने की सोच लो तो पूरी तरह होगड हो जाने तो तय ही है क्योंकि इनकी storytelling approach ही super interesting होती है और उपर as well blended message story को बड़े level तक पहुचा देता है क्योंकि इनकी storytelling approach ही super interesting होती है और उपर से well blended message story को एक बड़े level का मक्सन प्रदान कर जाते हैं जैसा कि हमें कीजिय फ्रेंचाइजीज में देखने को मिल ही गया था इनकी films में एक common strength जरूर रहती है और वो है awesome hero elevations इनके फिल्म में hero से audience fascinatingly well connection कर जाती है और ये सब कमाल है well developed central character का for example KGF के protagonist Rocky ने अपने ruthless avatar से कईयों के दिल जीत लिये क्योंकि इसे उस certain way में positively develop किया गया and again KGF 2 के लिए hero elevations तो इन्होंने teaser से ही जाहर कर दिये हैं जहां Rocky barrel gun से गारियों को उड़ा के full on swag दिखाता दिख रहा है और यही larger than life hero elevations देखने के लिए तो fans theater तक खीजे आते हैं प्रसांथ की filmography की probably best strength हम cinematic cliffhanger create कर पाना मान सकते हैं इसके prime example ही KGF franchisee जहां first chapter को इन्होंने एक ऐसे interesting mode पे end किया है जहां audience से मजधार मी फस गई है और बाकी के twist and turns sequel में दिखेंगे अब KGF chapter 2 में जरूर हमें प्रसांथ के कुछ unique filmmaking perspective देखने को मिल सकते हैं जिसमें शामिल है plenty of unanswered questions, some dark secrets, truth and betrayal का एक सागर और ultimately धे सारा action का भरमार हम यह जानने में काफी उत्सूख है कि directly special हमें sequel में क्या देखने को मिलेगा इस बार इन से उमीद है काफी पहार जैसी है और उमीद यह भी है कि अपनी skills से यह इन सभी expectations को पार कर जाएंगे and to add on KGF 2 में हमें chapter 1 के मुकाबले पाच गुना brutal action देखने को मिल सकता है जो कि प्रसान की एक precious strength में से एक है इन में action को realistic as well as thrilling बनाने की काफी unique quality है और chapter 2 में इनकी इसी strength को हम front seat पे फिल्म का फिर डिसाइड करते हुए भी दिखेंगे इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो हुई है लेकिन आप फिल्म पूरी तरह से धमाका करने के लिए तयार है हालाकि इस release date के साथ टाइगर शॉफ की hero panthi 2 की टककर हो रही है टाइगर शॉफ star hero panthi 2 भी kgf2 की release date के आसपास ही release होगी इस दौरान hero panthi 2 की release घाटे का सौधा साबित हो सकती है ऐसे में जाहिर है कि hero panthi 2 के makers इस film से खुद को दूर करना चाहेंगे इसी को देखते हुए अंदाजा लगाया जा रहा है कि आने वाले दिनों में टाइगर शॉफ star film hero panthi 2 की release date में बदलाव किया जा सकता है hero panthi 2 की बात करे तो भले ही इस film की release date 16 जुला बाहर शूट होने थे लेकिन आप फिल्म में कई सारे बदलाव की साथ शूटिंग होगी कोवेड 19 के चलते टाइगर शॉफ star film hero panthi 2 की shooting में काफी देरी हुई है ऐसे में आने वाले दिनों में इस film की date को आगे बढ़ा दिया जाए तो इसमें हैरानी की बात नहीं होगी इ चाजित नडियादवाला प्रडियूस कर रहे हैं टाइगर शॉफ ने फिल्म hero panthi से डेब्यू किया था hero panthi के makers film के KGF से clash को लेकर इसलिए डर रहे हैं क्यूंकि एक तो KGF का बाहु बली की ही तरह लोगों में काफी क्रेज है और फिर इस film के लिए लोग काफी उतसुख है KGF की कास्ट और स्टोरी लाइन काफी अलग और उंदा है और इसमें काफी मशूर अभिनेता दिखेंगे और इसके इस clash से डर रहे हैं hero panthi 2 के makers तो क्या आपको भी लगता है कि अगर दोनों फिल्म box office पर clash करेगी तो hero panthi 2 को होगा भारी नुकसान comment करके हमें अपनी रहे जरूर बताए वीडियो पसंद आए तो like और share करें और channel को subscribe करना ना भूले दोस्तो KJF chapter 1 एक ऐसी movie थी जिसने सभी के होश उड़ा दिये थे क्या कुछ लही था इस film में तंदा स्टाकास्ट, जबरदस्त गाने, रोंटे खड़ी कर देने वाली कहानी और दोस्तो music तो इसका लाजवाब ही था action और रोंडी music तो इसमें था ही लेकिन इसमें और मसाला डालने के लिए इसमें एक item number भी डाला गया था अब उसी प्रत्था को बरकरार रखते हुए इसके second path में भी एक sizzling item number होने वाला है लेकिन कौन करेगा इसमें यह item number बोलवर की मुनी अनारकली जलेबी बाई या फिर हमारी शीला आखिर कौन करने वाली है यह item song दोस्तो इसमें item song करने वाली है तमान दिलबरों को नशाच चड़ाने वाली नूरा फत्ते हैं जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना इसके first part मे item song मुनी रॉय ने किया था लेकिन अब नूरा की मांग इतनी है कि पूछो ही मत उनकी अदाए और कातिल मूव्स लोगों के पसी ने चुड़ा देती है और उनके इसे fan following को ध्यान में रखते हुए के जिव के जिरेक्टर प्रशांत नील ने इसमें उन्ही चुना है अब ब प्रशांत ने चुड़ा दोस्तों आपको क्या लगता है यह गाना ओरिजनल सॉंग को बीट कर पाएगा क्या लोग इसे उतना ही प्यार देंगे जितना ओरिजनल गाने को दिया था दोस्तों यह गाना वार कहीं मज़दार होने वाला है याश और नूरा को एक साथ स्क्री और उसके डालॉक्स पर होता है उतना ही उनके गानों पे भी होता है कुछ-कुछ फिल्में तो ऐसी होती है कि भले ही उनकी कहानी टाइम पास होती पर उनके गाने बॉक्स ऑफिस पर धंवाका कर जाते हैं और जो फिल्में हमें मज़दार कहानी के साथ-साथ दिल को छून वाले गाने भी देते हैं वही फिल्में सभी को याद रहती है नमश्कार दोस्तों मेरा नाव हते जो और मैं आप सब का तहदल से वालिग्राथ स्टुडियोज में स्वागत करती हूँ दोस्तों साउथ के इंडस्ट्री उसके आक्शन और अनोखे अंदास के लिए जानी जाती है उनकी फिल्मों में अलग ही बात होती है और इसी साउथ इंडस्ट्री में दो फिल्में ऐसी आई जिन्होंने भारतिय फिल्मों का नक्षा ही बिदल दिया है जी हां दोस्तों मैं बात कर रही हूं बाहु बली और KGF इन फिल्मों के बारे में इसके डिरेकटर थे SS राजा मुली और प्रशांथ नीर इन दो डिरेकटर ने फिल्म बना कर इतिहास रच दिया है इन फिल्मों ने आते ही दोस्तो KGF ये मूवी बाहु बली की तरहर ही सूपर हिट हुई थी, इसके गाने क्या लाज जवाब थे, इस पे गाना मापर भी बनाया गया था, वो आज भी लोगों की रिंग टोन्स में आपको सुनाई देगा, क्या कमाल म्यूजिक बनाया था इसका, ऐसा म्यूजिक था क कि लोगों के रोंग टे खड़े हो जाते थे, ऐसा म्यूजिक जो लोगों के दिलों को छू जाता है, इस फिल्म में दमदार म्यूजिक था, इमोशनल करने वाला म्यूजिक भी था, और इसे के साथ साथ आइटम सॉंग्स भी उतने ही फेमस थे इसके, आपको बता दो इस फिल्म को कई लैंग्विज उसमें डब किया गया था, और इसी वज़े से उन्हें ये सब गाने भी उस लैंग्विज उसमें करने पड़े थे, दोस्तों महनत देख रहे हैं उनकी, यू है इस फिल्म ने सभी रेकॉर्ड्स नहीं तोड़े है, इसमें से कुछ गाने, जैस मोहन कृष्णा और संतोष वेंकी ने, और इसका कोरस विज़र प्रकाश ने दिया है, इस फिल्म में जो आइटम नंबर था, वो नेहा कक करने का आया था, जी हां दोस्तों, ये गाना एक क्लब आइटम सॉंग था, दोस्तों अब इसका दूसरा पार्ट भी जल्दी आ रह आइटर हो या में ने इचे कॉम सेक्शन में ज़रूर बताना और साथ ही साथ वीडियो को कर देजिया लाइक हमार आखर कैसे करेंगे यश्ट तीन हजार लोगे की मदब, बॉलिग राइट शोडियो से आँग सभी दर्शकों का तहीदित से स्वाबद है, फिल्म केजी य यानि सुपर स्चार यश्ट आज किसी पहचाम के भौताज नहीं है, उनके अधिने और स्टायल पर करोडो फैंस पिदा है, इसके लाबा यश्ट अपनी दर्या दिल्ली के लिए भी जाने जाते है, यश्ट अपने फैंस का खास खाल रखते हैं, और सिर्थ फैंस का ही नह करोणा मामारी के कारूँ फिल्म इंडस्ट्री के काम बन है, ऐसे में वहाँ काम करने वाले डेली वर्कल्स को आठिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है, इसी को देखते हुए सुपर स्चार यश्ट ने कंडर फिल्म इंडस्ट्री के तीन हजार से अधिक करमियों के कोवे लिखा, COVID-19 एक ऐसा अद्रिश्य दुश्मन है जिसने देश के कई लोगों की आजेविका छीन ली, मेरी करनल फिल्म इंडस्ट्री कोवेट के दौरान बुरे वक्त से गुज़र गई है, ऐसे वक्त में मैंने ये तैय किया है कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री के 21 डिप मैं जानता हूँ कि ये नुकसान की भरपाई नहीं कर पाएगा, जो आप लोगों ने इस मुश्किल वक्त में छेला है, मगर ये एक आशा की किरन है, आशा इस बार की कि हम जल्दी हैतर वक्त देख पाएंगे, वर्क फ्रेंट की बात करें तो ये जल्दी फिल्म के जियक इस फिल्म का उनके फैंस को बेसबरी से इंकजार है, फिल्म के निर्देशक परशांद वील ने इस बात की पूछना की है, कि फिल्म 16 जुलाई को सिनमा घरों में रिलीस होगी, एजियक चाप्टर टू में संजदत मुखे विलन अधीरा के लोल में दिखाए देगे, फिल बड़ाई बतोरी है, और अपनी दमदार आक्टिंग से बॉलिवोड फैंस को ही अपना दिवाना बना दिया है, इस फिल्म के बाद वे एक साउट आक्टर नहीं, बलकि एक लोबल आइकन बन जाएंगे, क्या आपको लगते हैं कि चाप्टर टू में धी यश की किस फिल्म से प्रेरी थी प्रशांद की केजिव? एक कहानी को फिल्म बनाने में किन पर्दे के पीछे के किर्दारों का हात होता है? केजिव में कौन सी टीम देख रही है अक्शन सीन्स का काम? नमश्कार दोस्तों, मैं हूँ पंखुरी और स्वागत है आप सबका बॉली ग्राड स्टूडियोज में आज हम बात करने वाले हैं साउथ की ऐसी मूवी की जुसने सब को चौका देने वाले रिकॉर्ड बनाए और एक और रिकॉर्ड बनाने के लिए आ रही है केज फचापटर टू जी हां हम बात कर रहे हैं केज फचापटर टू की लेकिन उससे पहले केज फचर सीरीज की उन उपलब्धियों की जो उसने हासिल की बता दें कि Cage of Chapter 1 के सारे डब्ड वर्जिन्स को भारत ने 20 December 2018 में एक साथ रिडीस किया गया था Cage of Chapter 1 को काफी बड़े लेवल पर शूट किया गया और इस फिल्म के विजुल और ट्रेलर देखकर यही लगता है कि यह किसी Hollywood फिल्म से कम नहीं दी Cage of Chapter 1 फिल्म को लेकर North Side में भी जादा लोग उचसाहिद थे क्योंकि वो इसके पहले बाहुबली The Beginning और बाहुबली The Conclusion के अंदर साउथ की फिल्म का कमाल देख चुके थे और वो कितने बड़े लेवल पर अपनी फिल्मों की शूटिंग करते हैं और अपनी फिल्मों में कितनी महनत करते हैं वो देख चुके थे हाला कि बाहु बली की पूरी सीरीस तेलगों में शूट की गई थी और Cage of पूरी की पूरी के पूरी कनण भाशा में शूट की गई थी अब की बार भी Cage of को कनण में ही बनाय जाएगा लेकिन हिंदी में भी डब किया जाएगा लेकिन फिल्म Cage of Chapter 1 से लोगों की उमीद जितनी ज़्यादा थी उससे कहीं ज़्यादा उमीद लोगों को Cage of Chapter 2 से है क्योंकि प्रशांत नील ने फिल्म का एक अलगी लेवल सेट कर दिया है फिल्म को प्रशांत नील द्वारा लिखा और डिरेक्ट किया गया है लेकिन आपको पता है कि लोगों को इनकी मुवी से इतनी ज़्यादा उमीद है क्यों है तो बता दें कि इन्होंने इसके पहले 2014 में भी कननट भाशा के एक वहतरीन अक्शन त्रिलर फिल्म उग्रम को डिरेक्ट किया है लेकिन उस फिल्म को हिंदी में डब नहीं किया गया था ये प्रशान्थ नील के एस डिरेक्टर पहली फिल्म थी और ये कनेट भाशा में उस समय की बहुत बड़ी ब्लॉक बस्टर फिल्म बनी थी केज फ चाप्टर फिल्म के अंदर म्यूजिक डिरेक्टर सिनेमेटोग्राफी और एडिटर के तौर पर प्रशान्थ नील की पहली फिल्म की टीम यानि की उग्रम की टीम को ही लिया गया था म्यूजिक में रवी बस्रूर सिनेमेटोग्राफी के लिए भुवन गौड़ा और एडिटर के लिए श्रीकान गौड़ा को ही लिया गया था इस वज़े से फिल्म उग्रम और केज अफ के अंदर सिनेमेटोग्राफी और एडिटिंग में काफी कुछ चीजे एक जैसी देखने को मिलती है इसकी सफलता के बाद जब इसे हिंदी में डब किया गया तो इसकी सफलता आसमान पर थी इसके आक्शन्स और कहानी ने लोगों का दिल जीत लिया था और तब भी प्रशान्त नील ने इसका दूसरा पार्ट बनाने का फैसला भी कर लिया था जिसमें आपको बता दे कई एलेमेंट्स जोड़े गए हैं एक दमदार कहानी जो की राजनितिक और सामाजिक दोनों होगी साथ ही इसमें नए क्यारेक्टर्स को साथ लाया जाने वाला है जिसमें अधिरा जो की हॉलिवुड से इंस्पार्ड है और रमी का सेंज जो राजनिति से उठाया गया किरदार है और रॉकी जिसे तो हम पहले भी फिल्म में देख चुके है KGF2 में प्रशांत की वही टीम इनके साथ भी काम कर रही है जो इनकी पहली फिल्म में इनके साथ थी जी हाँ क्योंकि वो टीम अच्छे से जाए जाए KGF2 की रुलीज के बारे में हाली में प्रशांत नीली ने क्या कहा KGF2 की शूटिंग लोकेशन्स कौन सी हैं और इसमें कितने वोकर्स इंबॉल रहें KGF2 के क्लाइमेक सीन रॉकी वर्स अधीरा फाइट किस लोकेशन में शूट हुआ 2020 में काफी सारी बड़ी फिल्में रिलीज के लिए प्लान की गई थी लेकिन COVID तो कुछ और ही मंजूर था नतीजन हरी गड़ी फिल्म को अभी भी रिलीज के लिए होल्ट पर रखा गया है और इस कोस्पोंट फिल्म में शामिन है साल की सबसे हाइट दू फिल्म KGF2 जो की ओल्दो जुलाई के लिए एम की गई थी और अब अनिच्छत काल के लिए टाल दी गई है लेकिन हाल फिलाल में जब COVID की सेकेंड वे फोड़ी डिकलाइन होने लगी तो फिल्म के तगड़ी फैन बेस में फिल्म को अब रिलीज करने की डिमांड उठाई है इस पे डारेक्टर प्रशांट नील ने क्या कहा जानते हैं आदी स्वागत है आपका बॉलगराट स्टुडियोज में मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शुती और लाई हूँ KGF2 से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग और अंडोन फाक्स का डोस लेकर तो अगर आप भी जानना चाते हैं कि क्या खास है इस वीडियो में उसे अंतक जरूर देखेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मन दूरिएगा ताकि जब भी हम आपके पास किसी भी फिल्म से जुड़ी अपडेट को लेकर आए तो वो आप सबसे पहरे जान पाए आपको बता दे प्रशांत नील ने फिल्म के नियर टाइम में रिलीज होने की सारी अव्वाओं को खारिज करते हुए कहा कि इस सिच्वेशन में ओडियन्स को थियेटर में बुलाना एक सही डिफिजन नहीं होगा क्योंकि अभी भी कोविट का फ़त्रा पूरी तरह से नहीं टला है साथ इन्होंने अड़ान किया कि वो स्पेर टाइम को KGF2 को और भी ज्यादा बेटर बनाने में यूटिलाइज कर रहे है ताकि आपके फिल्म को लेके जो भी एक्सपेक्टेशन हो तो इससे उपर कहीं प्रॉड़क निकल के आए और बात करें KGF2 को लेकर हाइप की तो सिंप्ली इसके टीजर को मिले रिस्पॉंस और इवन पीएंग से रिलीस देट के वन हॉलिडे डेक्लेयर करने की मांगी कहानी को अच्छे से वाया कर देती है और इसी एक्साइटमेंट को बढ़ाने के लिए हम लेके आए हैं इंसाइडर डीटेल्स KGF2 की शूटिंग लोकेशन को लेके फिल्म के सेकेंड चाप्टर का श्री गनेश हुआ था 2019 में हाइडराबाद में ठीक एक साल बाद मार्श 2020 में इसे डेफिनिट रीजन्स के लिए रोकना पड़ गया फिर जैसे ही आउगस्ट 2020 में कोवर्ड रिस्टिक्शन साथी KGF टीम ने अपना शूट स्केडियूल को बैंगलियूरू के कांतावीरा स्टूदियो में कॉंटिन्यू किया और इसके बाद ये पहुँचें मोस्ट इंपॉर्टन लोकेशन कोलार गोल फील करनाटका में जा फिल्म का एक ग्रेट चंक कैप्चर किया गया और लास्ट ली फिर एक बार हाइदरबाद का रूट पकट के फिल्म को राप अप किया गया सेकेंड चाप्टर में फर्स्ट के मुकावले काफी बड़े इरेक्ट किये गए थे और इनमें से माक्सिमम रहे कुलार गोल फील्स में ही इतने बड़े सेट्स को खड़ा करने पाने में जाहिर है काफी मैन पावन लग नहीं थी इसलिए मेकर्स ने करीब 1200 वर्कर्स को डेली वेज 500 पर हायर किया और तो और इन सभी वर्कर्स का ग्रुप लाइफ इंशॉरंस भी करवा के रहने खाने का इंतजामात वहीं पर कर दिया था इस तरह के जिए फ्टू अपने शूट वर्कर्स के लिए इतने इंतजाम करने वाली फर्स्ट कर्नट फिल्म भी बन गए और बात करें फिल्म के मोस्ट इंपोर्टन सीन रॉकी वर्स इस अधिया की तो इसे हाइदराबाद के रामोजी फिल्म सिटी में शूट किया गया है और यही फिल्म की मेन हाइलाइट भी बनने वाली है इस डेडली फेस आफ की शूट लोकेशन कन्फरमेशन को दारेक्टर प्रशांत नील ने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर शेयर करके की थी तो आज की वीडियो में बस इसे हमें क्या लाइफ लर्निंग लेसन्स मिलते हैं के जी एफ चैप्टर टू से हम क्या एक्सपेक्टेशन्स रख सकते हैं हर एक ग्रेट फिल्म की एक सबसे बड़ी खासियत होती है प्राइमरेली इसमें एंटर्टेन्मेंट फैक्टर होता है और वो भी भर-भर के तो वहीं बैलन्स आउट करने के लिए छिपे होते हैं कुछ प्रूशियल लाइफ लेसन्स हर एक ग्रेट स्टोरी टेलिंग आर्टिस की ये ट्रेटमार्क क्वालिटी होती है कि वो मीडियम को इंपाक्फुल स्टोरी डिस्टेमिनेट करने के लिए उसे करते हैं इन आर्टिस के फिल्मोग्राफी डेफिनेटली एंटर्टेन्मेंट परपस के लिए तो होती ही है लेकिन साथ ही में इन में छुपे होते हैं कुछ सब मिनिमल लाइफ एडवाइस और आज इनही लाइफ लेसंस को हम करेंगे डिसकस विद दे रेफरेंस ओफ प्रसांथ नील्स के जीएफ मूवी मैं हूँ आज की होस्ट रक्षता स्वागत करती हूँ आपका बॉली ग्रेट स्टूरियोज में KGF फ्रेंचाइसी बड़े ही सटल वे में हमें लाइफ की रियालिटी का कड़वा भूट पिला जाती है इसमें से most important life lessons रहा है रैक्स तो रिचस स्टोरी का KGF के protagonist Rocky एन इसे निभाने वाले कमाल आर्टिस्ट यश इस रैक्स तो रिचस स्टोरी के जीते जाकते सबूत हैं जहां Rocky एक गरीब परिवार से तालुक रखने के बावजुद भी दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने की aspiration मन में पाली रखता है तो वहीं यश स्टोरी को reality में सच करके दिखा गए हैं यश एक middle class family से belong करते हैं जिनके पिता एक bus driver का काम करते थे लेकिन अपना hard work की बदॉलत आज ये किसी introduction के मोहताज नहीं है second important life lesson होगा adversities का डट के मुकाबला करना as old saying optimist sees opportunity in every difficulty ऐसा ही character है Rocky का जो की हर एक opportunity को सही से घुनता है पर फिर चाहे लाक मुश्किले पेश हो एक हाती को मार गिराना हो तो Rocky भाई हाजर and one of the most important message रहा value of mother's unconditional love यही जीवन का सार भी है कि मां का प्यार का कोई भी replicate नहीं कर सकता remember दुनिया में सबसे बड़ी योध्धा मा होती है and finally unity strength जब गरुडा के bodyguard Rocky को shoot करने आते हैं तो कैसे सभी labors common enemy के against unified हो जाते हैं बस यही सीख success का मंत्रा भी है जाहे जितने भी tough हो आप अगर जंग को जीतना है तो लोगों का support ही आपकी सबसे बड़ी ताकत है बेशक KGF chapter 2 में भी entertainment की भरी डोस के साथ valuable advice की भरमार होने वाली है पर पहले इस sequel से हमारी expectations को जरा बया कर लेते हैं फिल्म में cinema के सबसे deadly face of Rocky vs. अधिरा के ताबर तोड होने की उमीद है जहां सिर्फ इस एक battle के लिए ही makers ने करीब 6 करोड तक खर्च कर दिये हैं सीक्वल में actions aspects 5 गुणां बढने वाले हैं as already told by star yash story wise तो ये franchises कमाल है लेकिन specially character development में हमें और elaboration की उमीद है जैसे की अधिरा का first part में कोई खास role नहीं था इस बार इसे काफी तसल्ले से introduced और develop कराया जाएगा first part के end में Rocky gold mine workers के साथ stand हुआ दिखता है अब देखना ये है कि इस rightiest man की journey आगे कैसे बढ़ेगी KGA franchises की बुन्याद ही Rocky का उसकी मा से किया हुआ वादा है कि वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनेगा तो इस motherhood relation की भी थोड़ी बहुत किसे देखने को मिलतकते हैं सबसे मेन कैरेक्टर प्रियाम रमीका सेन के negative और positive रोल से परदा उठाना काफी important है और आखिर क्यों इसे Rocky को मारने का फर्मान जारी किया कुछ एक additional character जैसे विजेंडर इंगाल की इनायत खलील और CBI officer की story में importance कायम की जाएगी फर्स पार्ट ने Rocky के अलावग gold mind के और भी secondary character जैसे story teller Shanti blind worker को define कर दिया है second part में इनकी importance elaborate होने की उमीद भी है and finally journalist Anand Engali कैसे hidden story को जानते हैं और क्यों government of India ने इनकी book को ban और Rocky के खिलाफ death warrant issue किया in flaming questions से answer तभी मिल पाएंगे जब KGF का much awaited chapter 2 होगा reveal आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अंगली इसको और भी ज़्यादा इंजजार करना पड़ेगा इस film का hello friends आप देखे हैं वाली ग्रास ट्यूडियो इस समय कुछ ऐसी फिल्म में है जुनको लेकर काफी समय से इंतजार चल रहा है लेकिन किसी ना किसी कारणवश फिल्म की release date postpone होती जाती है एसे में most awaited film की लिस्ट में number one पर अगर हम बात करें तो यश की KGF chapter 2 है करनाट सुपस्टार की इस फिल्म के पहले chapter ने release होकर धमा का मचा दिया था और उस वक्त शारू की zero release होई थी और सोचे इतनी भयाग का टकर थी ऐसे में KGF chapter 2 आगे निकल गई और सब को हैरान करके रख दिया वहीं आपको बता दे कि KGF chapter 2 की release date की भी announcement हो चुकी थी 16 जुलाई को इसे release होना था और टीजर और ट्रेलर भी already release कर दिया गया जिसने तावर तो records भी तोड़े वहीं अब जो जानकारी सामने आ रही है वो KG कि फैंस के लिए थोड़ी सी निराशत जनक है आपको बदा दे कि इस फिर्म को भी पोस्पोन की जाने की बात की जा रही है क्योंकि लॉक्डाउन की चलते थीएटर बंद है और मेकर्स हर हाल में इसे थीएटर में ही release करना चाहते हैं क्योंकि यह थीएटर के experience के हिसाब से ही बनाई गई है इसे बहुत ही बड़े लेवल पर बनाया गया है खुद यश ने कहाता कि हम आपसे वादा करते हैं कि हम OTT पे नहीं बलकि थीएटर में ही आएंगे हालांकि अब फिर्म कब release होगी यह तो कहा नहीं चाह सकता कोई भी official announcement नहीं है लेकिन 16 जुलाई को इसे release कर पाना बहुत ज़ाद मुश्किल है वहीं जानकारी के मताबिक बता दे जब देश भर में फिएटर सो प्रतिशत occupancy के साथ कुलेंगे तब ही KGF Chapter 2 को release किया जाएगा क्योंकि इतनी बड़ी बजट की फिल्म है और इतना बड़ा loss यह नहीं जेल सकती इस फिल्म से अकसर क किसी ना किसी तरह की खबर सामने आती रहती है जो कि फैंस की धरकनों को लगातर बढ़ा देती है हाल ही में पता चला था कि यह फिल्म काफी लंबे होने वाली है और फैंस काफी समय तक इसका मज़ा ले पाएंगे पता चला था कि फिल्म की जो डूरेशन है वो दो घंटे 52 मिनट की होने वाली है हालांकि इस समय इतनी लंबी कुछ ही फिल्म में देखने को मिल रही है अब सारी शॉट फिल्म में बन रही है वहीं आपको बता दे इसके लावा फिल्म की कहानी को लेकर पता चला था कि यह जहां से खत्म हुई थी यानि कि KGF चैप्टर बन जहां विलन का करदार है लीट करदार है और इसमें यश और संजु बाबा की धमाकेदार फाइटिंग सीक्वेंस होंगे शर्टलेस होंगे इसके लिए बॉड़ी पर बराबर काम किया है दोनों ने बहुत जादा महनत की है तो अब देखना होगा कब यह रिलीस हो पाएगी आप को कितना वेट हो रहा है इस फिल्म का नीचे कमें सेक्शन में ज़रूर बताईएगा और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करेएगा हमारे चैनल बॉली ग्राफ स्टुडियोज को राव रमेश का क्या किर्दार होगा केजी एफ टू में केजी एफ टू की रिलीस डेट पर किसका काला साया मंज़ा रहा है 16 जुलाई लेकिन कौन से साल की KGF2 को लेकर इसका क्या मतलब है तमश्कार दोस्तों बॉलेग्राग स्टूडियोज में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शुती और आज हम बात करने वाले हैं सावत की उस फिल्म की जो तब से ही सूर्खियों में है जब से इसका दूसरा पार्ट बनने की बात सामने आई है जी हाँ हम बात कर रहे हैं टेलीवट की मच अवेज़ेड फिल्म की लेकिन उससे पहले आपको बता दे कि कोरोना वाइरस महामारी की वज़े से लगातार अपकमिंग फिल्मों की रिलीज डेट में बदलाव हो रहा है कुरोना वाइरस की वज़े से सिनेमा घर बंध है जिसका रण फिल्म निर्माता अपनी फिल्मों की रिलीज डेट डालने को मजबूर है निर्माताओं को उमीद है कि जल्द ही देश के हलाद सामान ने हो जाएंगे जिसके बाद वो अपनी फिल्म में रिलीज कर पाएंगे साल 2021 की बहु प्रतिक्षित फिल्मों की बात की जाए तो उनमें KGF-2 सब से उपर आती है यश, संजैदत और अवीना टंडन स्टारर KGF-2 का इंतजार दर्शक काफी लंबे समय से कर रहे हैं बीते दिनों सुनने में आया था कि कोरोना की बज़े से KGF-2 के मेकर्स अपनी फिल्म को अगले साल ला सकते हैं पर मेकर्स ने इन खबरों पर पूर्ण विराम लगा दिया है और बताया है कि वो अपनी फिल्म को इसी साल रिलीज करेंगे KGF-2 में काम करने वाले कलाकार राव रमेश के जनम दिन के मौके पर मेकर्स ने उनका फर्स लुक रिवील किया है फर्स लुक रिवील करने के साथ ही मेकर्स ने फिल्म की रिलीज डेट से भी परदा उठा दिया है मेकर्स ने बताया है कि वो अपनी फिल्म को 16 जुलाई के दन ही बड़े पर रिलीज करेंगे लेकिन KGF-2 के मेकर्स ने तारीक के साथ साल का खुलासा नहीं किया है तो ऐसे में माना जा रहा है कि फिल्म अगर इस साल रिलीज नहीं हो पाई तो मेकर्स अगले साल इसी तारीक पर इसे दर्शकों के सामने पेश करेंगे कॉरोना से बिगडे हालातों पर चर्चा करें तो ऐसा बताया जा रहा है कि देश के कई हिस्सों में हालात काफी गंभीर है सरकार कॉरोना मामलों को नियंतर्ट करने की कोशिश कर रही है लेकिन ये जल्द कम होते नहीं दिख रहे हैं लोगों को उमीद है कि अगले दो महिने में हालार पर काबू पाया जा सकेगा अगर राव रामेश की किरदार की बात करे तो ये फिल्म में क्लाइमेक्स सीन में नजर आएंगे जिनमें यश के साथ दिखाया जाएगा ये लोकिन का रा और अमेश के जर्मदर पर सामने आया अब इनके किरदार में कौन सा नया ट्विस्ट आएगा ये देखने लायक होगा अगर आप भी इनके किरदार के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कॉमेंस में जरूर बताईए वैसे लोग KGF2 को सिनमा में रिलीज होते देखना चाहते हैं और बिना इसके उन्हें KGF2 को देखने में मज़ा नहीं आने वाला है तो आप KGF2 को किस स्क्रीन पर देखना चाहते हैं हमें कॉमेंस में जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा और हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना मन भूलिएगा ताकि जब भी हम आपके पास KGF के लीड एक्टरों की भाई का लूक और करेक्टर ट्रेट कैसे शादी के महानायक अमिताब बच्जन से इंस्पायर्ड था KGF story कैसे Tried and Tested Angry Young Man theme को पोर्ट्रे करती है फिल्मेकिंग में इंस्परेशन्स के लिए हमेशा से ही जगा रही है ना जाने कौन सा करेक्टर किसी फिल्मेकर को किस पॉइंट पर इंस्पायर कर जाए वो अपने अगले प्रोजेक्ट में इस इस इस्परेशन से एक अलग भी लेवल का करेक्टर पैदा करते इवन हॉलिवर्ड के टॉप डिरेक्टर क्रिस्टाफर नौलान और मार्टिन स्कुरूज सी नहीं ये कहा है केरियम फिल्मेकर सत्यजीत राइके वाग्स आपूचालो जी और पर्थर पंचली ने उन्हें filmmaking के लिए कापी इंस्पायर किया अही ना कहीं हार एक film mix करेक्टर secretly किसी previously hit character और personality से इंस्पायर होता है और आज हम ऐसे ही एक सूपर hit character cgf के रोकी के inspiration ही बात करेंगे स्वागत है आप सभी का बॉलिवेट स्टूडियोस में मैं हूँ आपकी फोस्ट और दोस्ट प्रेंगा रोकी भाई के रस्टी और विंकेज लुक ने हम सबको अमेज करके रख दिया था और अन्थैक्टिक फील के लिए जब इने 70s के कपड़े पहनाए गए तो इस कैरेक्टर से जरूर आपको 70s और 80s के एंगरी यंग बैन अमिक्ताब बच्चन जीथी जलती आई हूँ एस वी नो मूवी सेट है 70 के टाइम पे तो डारेक्टर फरशाम ने इस सिर्फ लुक से ही उस थाम टीरियेट की एसेंस क्रियेट करना चाहते थे इसलिए उन्होंने उस समय के सबसे बड़े स्टार बच्चन साब के रेट्रो लुक्स को रेप्लिकेट करने की सोची इसलिए रोके भाई के बाल लंबे रखवाए गए और इन्हें ओल स्टाइल बैल बोटम को पैन पहलवाया गया सिर्फ लुक्स तक ही नहीं बलकि KGF अपनी स्टोरी थीम को लेके भी 70s हिंदी सिनेमा से मेजर इंस्पिरेशन लेती है जहां हमें similar angry young man based plot दिखने को मिलता है खुद अमिताब बच्चन ने भी कहा है कि KGF ए tried and tested स्टोरी है एक rebellious protagonist जो की larger than life shade में दिखाया गया है और उसका basic काम है लाचार और बे सहारा लोगों की हक के लिए लड़ना और similar ही स्टोरी लाइन दो मोस्ट 70s पे सिनेमा की हुआ करती थी बाट अगर बोटली देखा जाए तो inspiration जो करने का असल मकसद ही यही होता है कि already presented Saga को अपने अलग धंग से represent करना और इस मामले में तो KJF franchise ने लाजवाब काम किया है आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नई कैसा होगा रवीना टनन का फिल्म में किरदार आखिर क्या बताया रवीना ने फिल्म में अपनी भूमिका के बारे में बोईगराद स्टूडियोज में आप सभी दशकों का तहे दिल से स्वागत है फिल्म KJF chapter 2 की चर्चा तभी से है जब से इसका first part चुलीज होकर हिट हुआ था फैन्स इसके दूस्टे पार्ट का भी सबरी से इंतजार करने लगे हैं निर्देशक प्रशांट नील की इस फिल्म में इस बार बॉलिवुड आक्टर्स रवीना टनन और संजय दद भी देखने को मिलेंगे हाली में रवीना टनन ने इस फिल्म में निभाने वाले किरदार पर बात की इसके साथ उन्होंने बताया कि फिल्म के लिए उन्होंने हामी भर दी थी बिना पार्ट बन देखे क्योंकि फिल्म की स्क्रिप्ट काफी शानदार थी रवीना कहती है फिल्म की स्टोरी लाइन से मैं काफी इंप्रेस हुई थी टीम से लगतार बादशीत हो रही थी प्रशांत ने मुझे स्क्रिप्ट सुनाई और बिना पार्च बन देखे मैंने फिल्म के लिए हामी बढ़ दी फिर जब मैंने पार्च बन देखा तो मेरा होश उड़ गए मेरे लिए ये न्यू एज सिनिमा प्रोच था हाला कि ये भी मेरे लिए जरूरी होता है कि पहले पार्च से दूसरे पार्ट में स्टोरी लाइन किस तरह दर्शकों को प्रभावत करती है और फिर मेरा रोल काफी दुल्चस्प होने वाला था तो मैं इसके असल दुनिया में वे काफी शांत किस्म के व्यक्ति हैं मस्त मस्त गर्ल के नाम से फेमस आप्ट्रस रवीना टंदन ने अपने बरत्रे के मौके पर फिल्म केजिएफ चाप्टर टू से अपना फर्स्ट लुक शेयर किया है अपने जलम दिन पर उन्होंने फैंस के लिए फ अपने फर्स्ट लुक को इंस्टग्राम पर शेयर करते हुए छोटा से संदेश लिखा है रवीना ने लिखा पेश है है हैस्टाग केजिएफ चाप्टर टू से हैस्टाग रामिका से बर्सडे के शांदार तौफे के लिए केजिएफ की टीन को धन्यवाद फर्स्ट लु विलिन का लीड रोल करने वाले हैं इस फिल्म में संजयदत की किर्दार का नाम अधीरा है और उनकी भूमिकाफ फिल्म में धासू होने वाली है तो क्या लगता है आपको क्या 90 की ये फेमस आप हुआ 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 है